Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। class 8 History का चैप्टर है when people rebel 1857 and after. अब आप बोलोगे अभी हम पिछला चैप्टर जो पढ़ के आए थे उस चैप्टर में तो हम 1857 के आगे तक पहुंच गए थे। जी हाँ, एक कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा, उसे रिलेट करना, आप एक, एक मतलब एक पॉइंट है उसे समझने की कोशिश करना। आपको हिस्ट्री का जो कोर्स है, हिस्ट्री का कोर्स इन the sense मतलब हिस्ट्री कैसे आ रही है वो समझ में आएगा। ठीक है, ये जो चैप्टर है क्या है इस चैप्टर में, when people rebel 1857। तो 1857 में जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जिसे कहा जाता है, एक बड़ा सा रिवॉल्ट हुआ हमारे देश में। सवाल आपके मन में, ये रिवॉल्ट क्यों हुआ? ठीक है, तो वो सवाल का जवाब भी दूंगा। अब ये जो रिवॉल्ट हुआ है, इस रिवॉल्ट के बाद में इंडियन हिस्ट्री का कोर्स जो है, इंडियन हिस्ट्री का जो रास्ता है वो चेंज हो जाता है। लोगों के अंदर एक फीलिंग से आ गई कि हाँ यार आजादी मिल सकती है। यहां पे लोगों ने पहली बार बड़े लेवल पे आवाज उठाई थी। तो बहुत सारी चीजें हैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। ठीक है, 1857 का ये जो पॉइंट ऑफ टाइम रहा है, यहां पे बहुत सारी चीजें हैं। इंडियन हिस्ट्री का पूरा का पूरा कोर्स चेंज हुआ है यहां से। ठीक है, तो अब हम वही समझेंगे कि क्यों ये रिवॉल्ट हुआ था, क्या कारण रहे होंगे। ठीक है, ये रिवॉल्ट के क्या कारण रहे होंगे और उसके बाद में क्या हुआ। ये एक बेसिक थीम है इस चैप्टर की, इसमें हम ये सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। और जैसे कि हर चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो होता है, तो यह वीडियो भी एक बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि हम पढ़ने क्या-क्या वाले हैं। ठीक है, अब जैसे यहां पे मैंने लिखा है बूंद बूंद से घट भरता है, ये तो सुना होगा आपने, ठीक है, कि बूंद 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 से घट भर जाता है। ठीक, अब आपके मन में इस तरह से कुछ फीलिंग आ रही होगी, अरे भाई कहना क्या चाहते हो। ठीक, तो वो क्लियर करता हूं मैं कि अभी तक आपने जितने भी चैप्टर्स पढ़े, ठीक है, relate with the previous chapters, तो अभी तक आपने जो भी पढ़ते आए हो जरा थोड़ा सा रिकॉल करो। आपने देखा कि ब्रिटिशर्स आए इंडिया में, ट्रेडर बन के आए थे, ठीक है, दीवानी राइट मिल गई उन्हें। दीवानी राइट मिलने के बाद में उन्होंने किस तरह से हमारे यहाँ से रेवेन्यू एक्सप्लॉइट करना स्टार्ट किया, ठीक है, इंडियन इकोनॉमी को कितना नुकसान हुआ, हमारे यहाँ से जो पीजेंट्स थे, हमारे जो फार्मर्स थे, हमारे जो आर्टिशियंस थे, उन्होंने कितना सफर किया। उसके बाद में फिर जो ट्राइबल ग्रुप थे, तो ट्राइबल ग्रुप ने भी क्या किया, हद सफर किया। अब जब इतने सारे लोगों को उन्होंने परेशान किया, तो अब ये क्या हो रहा है, बूंद बूंद गिर रही है, ठीक है, मतलब एक सेक्शन परेशान, दूसरा सेक्शन परेशान, तीसरा सेक्शन परेशान, लोग सहन करते आ रहे हैं। अब जब ये सहन करते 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 क्या हो जाएगा, थक जाएंगे ना लोग, तब क्या होंगे, थकने पे या तो आप बैठ जाते हो या फिर अपना फाइनल जो भी पुश रहता है वो दे देते हो। दो तरह के लोग होते हैं, तो इंडियंस हैं ये तो, ठीक। तो यहां पे क्या सिचुएशन डेवलप होती है कि लोग इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके थे, तो उस फ्रस्ट्रेशन में उन्होंने क्या किया, अल्टीमेटली एक बड़े से रिवॉल्ट को जन्म दे दिया, ठीक है, वो यहां, यहां पे देखने को मिलेगा हमें, ठीक है। तो जैसे जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने वेरियस लॉज लाई, ठीक है, तरह तरह के अलग अलग कानून लेके आ गई। अभी जो अलग अलग कानून लेके आई, तो वो कानून जो बनाए उन्होंने, ठीक है, तो वो इतने स्ट्रिक्ट लॉज होते थे या फिर कहीं ना कहीं इस तरह के लॉज होते थे जो लोगों की लाइफ पे एक नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट कर रहे थे। ठीक है, आप सोच सकते हो किस तरह के इंपैक्ट। तो फॉरेस्ट लॉज जो हम पिछले चैप्टर में पढ़ के आए, तो वहां पे क्या देखने को मिला था हमें कि वो फॉरेस्ट लॉज के चलते ट्राइब्स जो थे परेशान थे। ठीक है, उसके पहले हमने क्या देखा, आ, आ, जो रूलिंग दी कंट्री साइड वाला चैप्टर देखा तो हमने देखा कि टैक्स वगैरह बहुत ज्यादा लगाना स्टार्ट कर दिया उन्होंने। तो इस तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लॉज आए तो वो लॉज का जो इंपैक्ट रहा लोगों के ऊपर वो बहुत नेगेटिव था। ठीक है, अब सवाल आपके मन में ये आएगा कि were the people happy with all that? ठीक है, क्या जनता खुश थी? बिल्कुल नहीं। जनता, ऐसा होता है क्या कि कोई आप परेशान करेगा कोई आपको और आप खुश रहेंगे? बिल्कुल नहीं। तो उसी तरह से क्या होता है कि लोग बिल्कुल भी खुश नहीं थे और लोगों ने फिर क्या किया, अल्टीमेटली People Rebel. ठीक है, तो एक रिवॉल्ट जो इस कारण से निकल के आया, एक बड़ा रिवॉल्ट जो निकल के आया वो था रिवॉल्ट ऑफ 1857। ठीक है, तो when people rebel 1857 and after, तो उसके बाद में क्या हुआ वो भी हम देखेंगे। ठीक है, तो एक बेसिक थीम मैंने आपको बताया कि रिवॉल्ट हुआ क्यों, कारण क्या रहे उसके पीछे के। फाइन, अब आगे देखो तो what we are going to study in this chapter, इस चैप्टर में हम पूरा क्या क्या पढ़ने वाले हैं देखो। तो policies and the people, revolt का सबसे प्रमुख कारण जो रहा, ठीक है, मतलब कह सकते हैं जिस मेजर कंट्रीब्यूशन जो रहा तो वो लॉज ही रहे, पॉलिसीज ही रहे कि जो अलग अलग ब्रिटिशर्स ने पॉलिसीज लाए तो उन पॉलिसीज के चलते क्या कहीं ना कहीं जनता खुश नहीं थी। ठीक, फिर क्या होता है, अब ये जो पॉलिसीज लाए तो इन पॉलिसीज के बहुत सारे इंपैक्ट रहे। नवाब जो थे, जो पहले जिन्हें भारत की जनता क्या करती थी, अब एक, एक तरह से अपना लीडर मानती थी ना, तो वो नवाब और उन सारे लोगों ने अपनी पावर खो दी। ठीक है, the peasants and the sepoy, sepoy और पीजेंट्स ने भी क्या किया, बहुत ज्यादा सफर किया, ऐसी पॉलिसीज लाए गए, ऐसे लॉज बनाए गए। फिर उसके बाद में रिस्पॉन्सेज टू द रिफॉर्म, उसके बाद में क्या देखो, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग क्या सोचते थे, वो अपने आप को गॉडफादर तरह का फिगर बनाते थे कि नहीं नहीं यहाँ की जनता तो बेचारी ना समझे, इनका ध्यान हमें रखना है, तो वो रिफॉर्म लाने की कोशिश करते थे। लेकिन वो जब रिफॉर्म लाने की कोशिश करते थे तो हमारे यहाँ के लोगों को क्या लगता था कि ये हमारे पर्सनल स्पे, स्पेस में क्या कर रहे हैं, इंटरफेयर कर रहे हैं, हमारे जो ट्रेडिशनल कस्टम्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, उनके साथ में इंटरफेरेंस की जा रही है। तो जो रिफॉर्म लाने की कोशिश की गई थी उन रिफॉर्म्स पे क्या रिस्पॉन्स रहा हमारे देश का, और ये सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं तो क्या कर रही थी, ये सारी चीजें एक फाउंडेशन तैयार कर रही थी। किस चीज के लिए फाउंडेशन तैयार कर रही थी, तो ये रिवॉल्ट के लिए फाउंडेशन तैयार कर रही थी। ठीक है, ये हो गया। अब देखो क्या है, through the eyes of the people. तो यहां पे आपको क्या देखना है, दो सोर्स जो है वो सोर्स में बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन दी है, तो हम उन्हें डिस्कस करेंगे एक स्पेसिफिक वीडियो लेक्चर में कि लोगों ने कैसे देखा रिवॉल्ट, क्या चीज थी, क्या हुआ, लोगों ने उस समय पे क्या फील किया रिवॉल्ट के बारे में, वो पढ़ेंगे। फिर आगे देखेंगे, a mutiny becomes popular rebellion, mutiny becomes popular rebellion, ये समझना इस चीज को। ठीक है, म्यूटिनी मतलब क्या होता है, म्यूटिनी मतलब थोड़ी सी गदर मचा देना। ठीक है, गदर मचा देना मतलब क्या होता है कि एक छोटे लेवल पे जो क्या हुआ, लोगों ने प्रोटेस्ट किया, तो वो म्यूटिनी जो गदर मची, ठीक, ये कहां हुई थी, सिपाहीज के बीच में। क्यों हुई थी वो सारी चीजें बताऊंगा मैं आपको। तो mutiny becomes a popular rebellion, तो ये छोटी सी गदर एक बड़ा विद्रोह बन जाती है, 1857 का रिवॉल्ट बन जाती है। कैसे बनती है वो भी पढ़ेंगे, तो हम उसमें देखेंगे कैसे मेरठ से दिल्ली तक, ठीक है, फ्रॉम मेरठ टू दिल्ली। तो मेरठ, मेरठ से क्या होता है, यहां से सीधे सिपाही उठ के जाते हैं दिल्ली में, जो बहादुर शाह जफर है उन्हें अपने साथ रिवॉल्ट में जोड़ते हैं और रिवॉल्ट को एक बड़ा फेस देते हैं, ठीक है। तो वो कैसे पॉसिबल हो पाया, और उसी चीज ने म्यूटिनी को एक पॉपुलर रेबेलियन बनाया, ठीक है। द रेबेलियन स्प्रेड, और फिर ये जो रेबेलियन है तो ये सिर्फ नॉर्थ इंडिया में नहीं रहेगा, पूरे कंट्री में फैला, तो वो भी देखेंगे द रेबेलियन स्प्रेड, ठीक है, कैसे वो सारी चीजें बताएंगे। अब देखो क्या होता है कि यहां तक तो हम क्या है कि हम ब्रिटिशर्स के ऊपर भारी है, लेकिन अब क्या होता है, दी कंपनी फाइट्स बैक साउदर्न इंडिया, ठीक है। तो दी कंपनी फाइट्स बैक में क्या होता है कि कंपनी भी तो फिर अपनी पोजीशन कमजोर हो रही है तो उसको वापस स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करेगी। तो हम देखेंगे दी कंपनी फाइट्स बैक में कंपनी ने किस तरह से वापस से चीजों को कब्जा किया। अब देखो ये तो पूरा एक एपिसोड हो गया, रिवॉल्ट हुआ और कंपनी ने उसे टैकल किया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, तो आफ्टरमाथ में हम वो चीज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो पार्ट है चैप्टर का एंड आफ्टर, उसमें हम स्पेसिफिकली एक वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे आफ्टरमाथ, और ये सारा जब थ्योरी पार्ट कंप्लीट हो जाएगा तो एनसीईआरटी सॉल्यूशंस पढ़ने वाले हैं। आ गया समझ में? तो ये पूरा फ्रेमवर्क बता दिया मैंने आपको कि चैप्टर क्या है, कैसे पढ़ने वाले, क्या क्या चीजें हैं। I hope चीजें समझ में आ गई है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से स्टार्ट करेंगे नवाब लूज देयर पावर। फाइन, यहां तक किसी को भी किसी भी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नवाब लूज देयर पावर। कौन नवाब, क्यों पावर खत्म हुई। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था एक बेसिक आउटलाइन, एक इंट्रोडक्शन डिस्कस किया था what we are going to study in this chapter, ठीक है। अब उसमें हमने ये देखा था कि जो हमारा चैप्टर है when people rebel 1857, तो इस चैप्टर में क्या होता है कि 1857 का जो रिवॉल्ट है उसके पीछे कुछ कारण रहे होंगे। उन कारणों में से एक कारण ये भी कि हमारे नवाब जो थे, हमारे जो लोकल इंडिजीनियस यहां के लीडर्स थे, उन लोगों की पावर खत्म होते चलेगी। एक चीज है, power tends to fluctuate. What I mean to say कि किसी एक की पावर कम होती है, दूसरे की पावर ऑटोमेटिकली बढ़ती है। अब यहां पे इस केस में क्या हो रहा है कि हमारे जो इंडिजीनियस लीडर्स थे जिन्हें जनता अपना मानती थी, उनकी पावर कम हो रही है और बढ़ किसकी रही है, जो फॉरेन रूलर्स हैं, कौन, ब्रिटिश, ठीक है। तो उन लोगों की जब पावर बढ़ रही है तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते हमारे जो लोग हैं इस चीज को, इस चीज को एक ऐसा देखते हैं कि यार ये गलत हो रहा है। अब लोग जब इस चीज को ऐसे देखते हैं गलत हो रहा है, सहन करते जाते हैं, करते जाते हैं, तो at a point of time क्या होगा कि वो थक चुके होंगे और फिर रिवॉल्ट होता ही होता है। तो रिवॉल्ट का एक कारण ये भी रहा है। अभी हमें क्या समझना है कि why did the nawabs lose their power, ठीक है। तो नवाब ने अपनी पावर, नवाब जो थे तो उन्होंने अपनी पावर क्यों खोई, ठीक है, इस चीज को समझते देखिए। तो mid eighteen century nawabs and rajas had seen their power erode, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ नवाबों की पावर खत्म हुई थी, मतलब दोनों जो इस्लामिक रूलर्स थे वो भी, जो दूसरे यहाँ पे लोकल रूलर्स थे राजस्थान में इधर उधर सारी जगह, तो सारे राजास जो थे तो राजास की भी पावर इरोड होती है, खत्म होती है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि क्यों, तो देखिए समझिए, ठीक।
और किस तरह से खत्म होती वो भी देखो। तो जितने भी नवाब्स राजास थे, they, they had gradually lost their authorities and honour. तो उनकी जो पहले अथॉरिटी, जो दबदबा होता था कि उनके राज्य में उन्होंने बोल दिया बस यही होना है, बिना उनकी आज्ञा के पत्ता भी नहीं हिलेगा। लेकिन अब जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने धीरे धीरे पॉलिटिकल राइट्स, इकोनॉमिक राइट्स लेना स्टार्ट कर दिया उनकी टेरिटरीज में, तो उसके चलते nawabs lost their authority and honour. तो many of the nawabs and rajas lost their authority, honour. उनकी जो इतनी पहले रिस्पेक्ट होती थी तो वो रिस्पेक्ट भी उनकी कम होते चले गई। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली और indirectly they were under the British East India Company, they were influenced by the British East India Company. Fine, what's next? तो residents had been stationed in many courts. अब देखिए, अगर आपको ध्यान हो तो सब्सिडरी अलायंस वगैरह ऐसी अलग-अलग ट्रीटीज साइन करवाई गई और इन सारी ट्रीटीज के चलते क्या किया गया कि जो आर्मी रहेगी ब्रिटिश आर्मी, उसे मेंटेन किया जाएगा किसके द्वारा? लोकल रूलर्स के द्वारा। तो, अ, लोकल रूलर्स के कोर्ट में क्या किया जाता था, अ, आर्मी को स्टेशन करवा दिया जाता था कि आर्मी यहीं पे रहेगी, आप इसका खर्चा भी लोकल रूलर ही उठाएँगे, कहीं कल को कहीं पे लड़ाई होती है तो ये आर्मी वहाँ लड़ने चले जाएगी। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि पावर किसकी कम हो रही है, दिखती बात है लोकल रूलर्स की। तो residents had been station in many courts, इसमें क्या है कि आपने देखा होगा जब वो आर्मी रखी उन्होंने तो आर्मी के साथ साथ में एक ब्रिटिश रेसिडेंट भी रखने लगे, मतलब कि किसी राजा के दरबार में एक परमानेंटली एक ब्रिटिश रेसिडेंट रहेगा। अब तो जो परमानेंटली ब्रिटिश रेसिडेंट रहने लगे तो वो क्या करने लगे, इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर करने लगे, वो सारी चीजों को समझने लगे कि क्या चल रहा है इनके राज्य में, क्या नहीं चल रहा है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं राजा की अथॉरिटी तो कम हो रही है, ठीक है, जो एक प्राइवेसी थी वो भी कम हो रही है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सीधा इंटरफेरेंस देखने को मिल रहा था, तो राजा और नवाब्स की पावर यहाँ पे कम हो रही है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या है, freedom of the rulers reduced, their armed forces disbanded. तो जितनी आजादी पहले रहती थी हमारे लोकल रूलर्स को, हमारे लोकल नवाब्स को, अब उतनी आजादी नहीं रही। क्यों? क्योंकि उनकी जो आर्मी थी उसे डिसबैंड कर दिया गया, ठीक है। The number of personnels which they can keep in the army was reduced, ठीक है। तो ये सारे चेंजेस जब आए तो ultimately these all changes are affecting the position and power of nawabs, ठीक है। तो freedom of the rulers reduced, their armed forces disbanded. उसके बाद में क्या है, their revenues and territories taken away by stages, ठीक है। बाय स्टेजेस मतलब क्या है, यहाँ पे देखो तो धीरे धीरे क्या करना स्टार्ट कर दिया कि टैक्स जो रहेगा तो अब इतने टैक्स का इतना परसेंट हिस्सा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास में जाएगा, ठीक है। तो देयर रेवेन्यूज एंड टेरिटरीज, अब उसके बाद में एक बोल दिया कि आप ये पूरा इतना एरिया था तो इतने एरिया में से आपकी, मतलब कुछ ना कुछ करके किसी ना किसी प्रकार से लोकल रूलर्स जो थे तो उनकी टेरिटरीज पे कब्जा किया जाने लगा, ठीक है। उनके जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू होते थे उसे हैम्पर किया जाने लगा, रोका जाने लगा, तोड़ा जाने लगा। तो जब ये सारी समस्याएँ उठ के आने लगी तो ये जो मैंने आपको भी जितने एग्जांपल्स बताए, जितने जो भी कारण बताए, तो ये कारण सीधे सीधे हमें क्या, किस तरफ डायरेक्शन देते हैं, ये हमें डायरेक्शन देते हैं कि हाँ जो लोकल नवाब और राजाज हैं उनकी पावर तो कम हो ही रही है, ठीक है। And relate with the previous chapter and previous policies of British expansion. तो हमने जो चैप्टर 2 में पढ़ा था, अगर आपको ध्यान है तो होना चाहिए ध्यान, क्या क्या पढ़ा था हमने कि अलग अलग ट्रीटीज, क्लेम टू पैरामाउंसी लिया है, subsidiary alliance, doctrine of lapse लिया है। तो उन्होंने ऐसी अलग अलग क्या की पॉलिसीज बनाई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और जिसके चलते क्या है कि ब्रिटिश एक्सपेंशन तो देखने को मिला, लेकिन हमारे लोकल रूलर्स, हमारे राजा जो थे उनकी पावर कम होते चले गई। ठीक है, अब देखो क्या है, अब आप बोलोगे तो हमारे लोकल रूलर और राजा ने सब सहा क्यों, क्यों ऐसा होने दिया? देखो बहुत सारे कारण है। सबसे पहले तो क्या है कि इकोनॉमिक डिपेंडेंस जो थी तो उनकी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पे होने लगी। अब वो ट्रेडर की तरह नहीं रह गए, अब उनके पास में आ, मुगल एम्परर ने जब उन्हें क्या दे दिया, उन्हें दीवानी राइट दे दिया। तो मुगल मुगल एम्परर जो थे तो they were seen as the political head of the country at that time. उन्हें माना जाता है कि हाँ पूरे देश का पॉलिटिकल हेड मुगल एम्परर होते हैं। तो वहां से उन्हें दीवानी राइट मिला, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कहीं बैटल्स में हराया बहुत सी बार। ठीक है, तो इंडियन रूलर्स जो थे उन्हें बैटल्स में हरा दिया और ट्रीटी साइन कर ली किसी ना किसी प्रकार की। तो इंडियन रूलर्स इस कारण से क्या होते जा रहे थे, कमजोर होते जा रहे थे, वो कुछ बोल नहीं पा रहे थे। ठीक है, अब देखो क्या है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि सब चुप ही थे एकदम। तो many ruling families tried to negotiate with the company to protect their interest. बहुत सी बार क्या है, बहुत सारी रूलिंग फैमिलीज ने कोशिश करी कि वो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरह से क्या कर लें, आ, किसी ना किसी तरह से अपने इंटरेस्ट को बचा लें। तो जैसे एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल रानी लक्ष्मीबाई, इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखा कि हमारा कोई नेचुरल सन नहीं है, natural son in the sense कि खुद राजा और रानी का बेटा नहीं है, उन्होंने अडॉप्ट किया था सन। तो रानी लक्ष्मीबाई ने अपने हस्बैंड की डेथ के बाद में क्या कोशिश की, ये चाहा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेके आई है उस, उससे हटते हुए, उससे अलग जाते हुए जो उनका अडॉप्टेड सन है, तो नेचुरल हायर नहीं है ना वो, अडॉप्टेड सन को क्या बनाया जाए, राजा बनाया जाए। लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बात नहीं मानी। वैसे ही नाना साहेब जो थे तो पेशवा बाजीराव के बेटे थे और जो अडॉप्टेड सन थे, तो वो भी उन्होंने ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने यहां पे मना बोल दिया, नहीं नहीं आपको क्या राजा नहीं बनने देंगे। तो इस तरह से बहुत सारी रूलिंग फैमिलीज जो थी तो they tried to negotiate with the company to protect their interest. ठीक है, उन्होंने कोशिश करी कि किसी ना किसी तरह से अपना इंटरेस्ट बचा लें, लेकिन हुआ क्या, अल्टीमेटली हाथ क्या लगता था, however the company turn down this pleas. ठीक है, तो क्या होता था, कंपनी मानने को तैयार नहीं थी। कंपनी क्या कर देती थी कि नहीं नहीं हमें आपकी बात में कोई विश्वास नहीं है, या फिर कंपनी एक तरह से ऐसा रहता है कि कंपनी पावरफुल थी, कंपनी देखा कि हम अभी पावर में हैं, अब हम इनके लिए फेवर क्यों दें, हमें इनसे कोई लेना देना तो नहीं। कंपनी बड़ी चालाक थी, कंपनी को ऐसा दिख रहा था कि अगर हम इन्हें फेवर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये ऊपर आ सकते हैं, हमारे बराबर आ सकते हैं। और कंपनी ने सोचा कि अब हमें इनसे कुछ लेना तो है नहीं। अगर कंपनी को जब लेना रहता था ना कुछ, तो बहुत एकदम चिकनी चुपड़ी बातें करती थी। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने देखा कि नहीं नहीं हम पावर में हैं, हमें कोई लेना देना नहीं है, तो कंपनी ने क्या कर दिया, इस तरह से जो लोकल रूलर्स जो अपनी पोजीशन बचाने की कोशिश करते थे तो उनकी जितनी भी रिक्वेस्ट होती थी, उनके जो भी प्रपोजल्स होते थे, उन्हें रिजेक्ट कर देती थी सीधे। ठीक है, so this was the problem. आगे देखो क्या है, अब क्या होता है, वैसे एक एग्जांपल अवध के साथ में भी है। ठीक है, अवध में क्या होता है कि सब्सिडरी अलायंस, तो सब्सिडरी अलायंस साइन की जाती है अवध में कब, 1801 में। तो 1801 में एक सब्सिडरी अलायंस की पॉलिसी, देखो ध्यान रखते चलना है, सब चैप्टर 2 में पढ़ के आए हम। सब्सिडरी अलायंस में क्या होगा कि वो आर्मी आपके यहाँ स्टेशन कर देंगे, एक लोकल रेसिडेंट रहेगा आपके यहाँ और आप मतलब मिलके साथ में रहने वाले हो। ठीक, अब क्या होता है, तो सब्सिडरी अलायंस साइन करी थी 1801 में। अब क्या होता है, धीरे धीरे 1856 आते आते, ठीक है, क्या बोलती है British East India Company? British East India Company बोलती है कि मजा नहीं आ रहा है, अब आपके साथ सब्सिडी अलायंस साइन करिए और आप अच्छी तरह से अपने टेरिटरी को गवर्न नहीं कर पा रहे हैं, मतलब आप सही तरीके से रूल नहीं कर पा रहे। किससे कहा? वहां के जो लोकल रूलर थे अवध के। अब अवध के लोकल रूलर से कह दिया कि आप अच्छी तरह से गवर्न नहीं कर रहे हो, और फिर क्या कर लिया, एनेक्स कर लिया। एनेक्स मतलब फिर कब्जा कर लिया। तो इस तरह से अब कंपनी जो है तो क्या कर रही है, company direct strategies, direct confrontation में आ रही है कि लोकल रूलर्स, लोकल नवाब जो है, लोकल राजा जो है, उनकी पावर कम करना है बस किसी भी तरह से। तो कंपनी ने क्या कर लिया, on the ground of misgovernance in the territory of Awadh, ठीक है। तो अवध की जितनी भी टेरिटरीज थी, तो अवध की जो भी पूरा लैंड एरिया था उसमें उन्होंने क्या बोल दिया कि अवध अच्छी तरह से, अवध के रूलर्स अच्छी तरह से गवर्न नहीं कर पा रहे हैं वहां पे, तो अब on the ground grounds of misgovernance, ठीक है, the territories of Awadh would be annexed, British East India के अंडर में चलाएगी, therefore British rule was required. तो इसी के नाम पर उन्होंने क्या बोल दिया कि अब तो ब्रिटिश रूल चलेगा यहाँ पे। आया समझ में? चलो एक होमवर्क देते हैं हम आपको। सब्सिडरी अलायंस, सब्सिडरी अलायंस किसने लाए थे, ये हमने आपको चैप्टर टू में बताया। ये है उनकी फोटो, नाम हिंट दू, लॉर्ड करके कुछ था, ठीक है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना रहेगा। तो ये हो गया सब्सिडी अलायंस वगैरह वाली सारी चीजें। अब आप सोच रहे होंगे कि हाँ ठीक है यार, समझ में आ रहा है कि जो नवाब थे वो अपनी पावर खोते चले जा रहे थे, राजा जो थे लोकल वो अपनी पावर खोते चले जा रहे हैं। तो अभी तक जितना जो भी बताया ना मैंने आपको, ये सब क्या है, ट्रेलर है, ठीक है, ये पूरा ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है दोस्त। तो पिक्चर अभी क्या बाकी है देखो, अब धीरे धीरे कंपनी ने क्या प्लान बनाया, कंपनी ने ये प्लान बना लिया कि यार अब कंट्री के ऊपर डायरेक्ट रूल हमारा ही होना चाहिए। सौ साल हो गए, जैसे 1757 बैटल ऑफ प्लासी से उनके पास में पावर थी, तो उन्होंने बोल दिया अब लगभग लगभग सौ साल हो गए, अभी तक हमने क्या है ऐसा चलते आ रहा है कि कंट्री के पॉलिटिकल हेड कौन है, मुगल रूलर्स ही होते हैं, मुगल रूलर्स के अंदर में कंट्री है। तो कंपनी ने ये प्लान बनाया, कंपनी ने क्या प्लान बनाया, to end Mughal dynasty, how, ठीक है। तो अब ये भी सवाल आता है कि कैसे खत्म करेगी मुगल डायनेस्टी कंपनी, क्योंकि मुगल रूलर्स तो आज भी दिल्ली में बैठे हैं ना, रेड फोर्ट में बैठे हैं। तो कंपनी ने पूरा का पूरा प्लान बना लिया था कि हमें कंपनी आ, मतलब कंपनी ने तय कर लिया कि हमें कंट्री में ये दिखाना है कि हाँ मुगल डायनेस्टी अब खत्म हो चुकी है और आज से देश के माई बाप कौन होंगे, आज से देश के रूलर कौन होंगे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग, ठीक है। तो वो उसके लिए क्या किया, names of name of the Mughal king was removed from the coins minted by the company, ठीक है। अब जो सिक्के बनते थे, तो जो कॉइन्स बनते थे ना, अब अब जो कॉइन्स बन के आएंगे, कंपनी ने सबसे पहला स्टेप ये लिया कि अब जो कॉइन्स बन के आएंगे तो उन कॉइन्स में मुगल रूलर का नाम नहीं होगा, मुगल रूलर का नाम हटा दो कॉइन्स में से। अब जब मुगल रूलर का नाम हटा देंगे तो उससे कंपनी को क्या फायदा है कि जनता के बीच में ये मैसेज क्लियर हो जाएगा कि हाँ आप मुगल ना, मुगल जैसी कोई चीज नहीं है, ठीक है, मुगल एम्परर जो थे अब उनकी कोई पोजीशन नहीं रही है, क्योंकि उनका सिक्के पे से क्या हट गया, उनका सिक्के पे से एक तरह से देखा जाए तो नाम हट गया है। जैसे सपोज के लिए एक एग्जांपल मैं बता रहा हूं कि आज अगर महात्मा गांधी जी का आ, फोटो हटता है नोट पे से, तो भाई कहीं ना कहीं ये मैसेज जरूर जाएगा कि, आ, उनकी सिग्निफिकेंस कम हो गई है, या फिर हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्होंने, उन्होंने उनको वैल्यू देना कम कर दी, तभी उन्होंने नोट पे से फोटो हटाई है। आगे ना समझ में? तो इस तरह से एक बहुत, आ, एक बड़ा मैसेज, एक लाउड मैसेज एक छोटे से एक्शन के थ्रू पहुंचाया कि हाँ मुगल किंग का जो नाम है वो हटा दिया जाएगा सिक्के में से। It was announced that after the death of Bahadur Shah Zafar, the family of king would be shifted out of the Red Fort. ठीक है, Red Fort and given another place in Delhi to reside in. क्यों रेड फोर्ट में जगह कम पड़ गई थी क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखो समझना, ये भी बहुत स्ट्रेटेजिक स्टेप थी एक। क्या होता था कि आपको पता है कि आज हमारी कंट्री में पॉलिटिकल, अ, कैपिटल क्या है, दिल्ली है। ठीक है, दिल्ली में हम जैसे झंडा लहराते हैं कहां से, रेड फोर्ट से। तो रेड फोर्ट की सिग्निफिकेंस है कि यहाँ देश का पूरा, अ, जो कह सकते हैं कि देश चलाने वाला इंसान कहां है, रेड फोर्ट में, इस तरह से वैसा माना जाता था। अब क्या कर रहे हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या बोल दिया, ये अनाउंस कर दिया कि जो Bahadur Shah Zafar, last Mughal emperor जो कह सकते हैं प्रैक्टिकली, तो बहादुर शाह जफ-, जफर जो थे, तो ये देखो बहादुर शाह जफर, हमने चैप्टर 2 में भी डिस्कस किया इनके बारे में, ठीक है। तो बहादुर शाह जफर, अब क्या है, तो कंपनी अनाउंस कर देती है कि बहादुर शाह जफर की डेथ के बाद में, बहादुर शाह जफर की डेथ के बाद में क्या होगा कि जो भी मुगल फैमिली है, मुगल एम्परर की फैमिली है ना, तो वो मुगल एम्परर की फैमिली को अब रेड फोर्ट खाली कर देना होगा, ठीक है। रेड फोर्ट खाली कर देंगे और रेड फोर्ट से उनको अब दूसरी जगह दे दी जाएगी दिल्ली में, वो वहां रहेंगे, रेड फोर्ट लेकिन खाली कर देंगे, रेड फोर्ट में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी रहेगी। अब आप जरा सोचो कि ऐसा क्यों करना चाहा होगा, क्या रेड फोर्ट पसंद आ गया था किसी राजा, अ, किसी गवर्नर जनरल को, जैसे कैनिन थे उस टाइम पे, तो क्या कैनिन को रेड फोर्ट पसंद आ गया था? नहीं, ऐसा नहीं है। वो सिर्फ इसलिए किया गया था ताकि स्ट्रेटेजिकली जनता तक ये मैसेज पहुंचा दिया जाए कि जहां पे रेड फोर्ट में मतलब रूलर रहता है आपकी कंट्री का, अब रूलर ने रेड फोर्ट छोड़ दिया मतलब रूलर के पास पे वो पावर नहीं रह गई है, जैसे कॉइन वाला केस था। तो उस तरह से एक लाउड मैसेज देने की फिर कोशिश करी, ठीक है। फिर गवर्नर जनरल कैनिन जो थे, तो 1857 में रिवॉल्ट के टाइम पे ये कंट्री के गवर्नर जनरल थे, ठीक है। तो गवर्नर जनरल कैनिन जो थे, अब लॉर्ड कैनिन ने क्या किया उस समय पे देखो, ठीक, उन्होंने अनाउंस कर दिया कि Bahadur Shah Zafar would be the last Mughal king. समझना, उन्होंने बोल दिया कि बस आज से अब किंग का कंसेप्ट खत्म हो जाएगा, मतलब बहादुर शाह, अ, जफर की डेथ हुई तो आप पैलेस भी छोड़ो, पैलेस छोड़ने के बाद में किंग का कंसेप्ट भी खत्म हो जाएगा। His descendants would be just called prince. उसके, अ, बहादुर शाह जफर के बाद में जो उनके वंशज आने वाले हैं ना, तो उनके डिसेंडेंट्स को, उनके बेटों को, बेटे के बेटों को किंग नहीं कहा जाएगा, अब राजा जैसा कुछ नहीं, वो राजकुमार रह जाएंगे बस, ठीक है, कभी राजा नहीं बन पाएंगे। तो वो जो आएंगे तो they would be known as princess, ठीक है, तो वो प्रिंस, प्रिंस कहलाएंगे एक तरह से। ये पूरा अरेंजमेंट किया गया कब? ये पूरा अरेंजमेंट किया गया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, ताकि वो अपनी अथॉरिटी को स्टैब्लिश कर सके। अब जब वो अपनी अथॉरिटी, अपनी पावर को स्टैब्लिश करने में लगी हुई है, तो उस समय पे एक क्लियर मैसेज जा रहा था क्या कि Indian nawabs, Indian rajas, local rulers were losing their power, ठीक है, तो वो अपनी पावर खोते चले जा रहे थे। और एक ये कारण रहा है बहुत बड़ा 1857 के रिवॉल्ट का। राजाओं को जब लगा कि यार अभी आप आवाज नहीं उठाई तो फिर कभी नहीं उठा पाएंगे, आवाज उठाने लायक बचेंगे नहीं, ठीक है। तो उस सेंस में राजाओं ने हिम्मत इकट्ठी करी कि एक आखिरी पुश तो मार लेते, ठीक है, कर गए तो करतब और चूक गए तो मौत, वो वाला खेल होगा अब हमारे साथ। मतलब राजाओं ने सोचा होगा कि एक अटेम्प्ट तो लिया जाए ताकि हम क्या कर सके, अपनी पावर जो डिक्लाइन होते जा रही है वो ऐसे भी डिक्लाइन हो ही जाएगी, अगर नहीं कुछ करेंगे तो पछतावा जरूर हो जाएगा जीवन भर। तो उस कारण से कहीं ना कहीं लोकल रूलर्स के मन में भी आ गया था कि एक रिवॉल्ट के लिए तो एक बार प्रयास किया जाना चाहिए, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को उखाड़ के फेंकने की कोशिश की जाना चाहिए, ठीक है। तो एक पॉइंट हमने ये समझा। अब देखिए क्या है, the peasants and the sepoy. अब दूसरा पॉइंट जो है आपका, दूसरा पैरा जो, दूसरी टॉपिक जो है उसे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में समझेंगे, वो कैसे कहीं ना कहीं एक रीजन रहा है किस चीज का 1857 के रिवॉल्ट का, उसे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the peasants and the sepoys. देखिए, हम पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया कि किस तरह से जो रिवॉल्ट हुआ था 1857 का, तो उसके पीछे बहुत सारे कारण थे। बहुत सारे कारणों में से एक कारण क्या था कि जो हमारे लोकल रूलर्स थे, राजास थे, नवाब्स थे, उन लोगों की पावर डिक्लाइन होते जा रही थी, ठीक है। उस कारण से रिवॉल्ट के लिए वो लोग तैयार हो गए कि अब जा तो रही है पावर, ऐसे भी बचाना है तो एक बार विद्रोह कर ही दो, ठीक है। अब दूसरा कारण जो रहा है, तो दूसरा कारण रिवॉल्ट में कहीं ना कहीं पीजेंट्स और सिपॉयज का रहा है, ठीक। अब पीजेंट्स और सिपॉयज ने किस तरह से कंट्रीब्यूट किया है, क्या हुआ होगा उनके साथ कि वो भी प्रेरित हो गए उस चीज के लिए कि दे आल्सो फेल्ट मोटिवेटेड कि हाँ we should participate in revolt of 1857, what was the reason, ठीक है। तो अब उस चीज को मैं आपको समझाने वाला हूं इस वीडियो लेक्चर में। आया समझ में? देखिए, तो कंट्री साइड में सिंपल सी चीज है, पीजेंट्स की बात कर रहे हैं आप, किसानों की बात कर रहे हैं तो गांव में जाइए, ठीक है। तो in country side peasants and zamindars showed resentment, ठीक है। रिजेंटमेंट मतलब क्या है कि अपनी नाखुशी जताई उन्होंने कि हम जो भी चल रहा है उससे खुश नहीं है। कौन? पीजेंट्स और जमींदार्स। अब पीजेंट्स और जमींदार्स खुश क्यों नहीं थे, ठीक है, तो ये भी समझते हो खुश क्यों नहीं थे। देखिए वाई, सवाल ये आता है वो खुश क्यों नहीं थे। तो देखो सबसे पहले क्या है, हाई टैक्सेस। हम चैप्टर थ्री में पढ़ के आए हैं कि अलग अलग तरह के जो लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट्स लाए गए, परमानेंट हो चाहे वो, फिर चाहे वो क्या हो, महलवारी हो चाहे वो रोयतवारी हो, कोई सा भी सेटलमेंट जो आया तो हर सेटलमेंट में टैक्स क्या थे, बहुत ज्यादा थे, हाई टैक्सेस। तो एक कारण ये रहा कि पीजेंट्स भी परेशान, अब क्या तो हम कमाएंगे, क्या आपको टैक्स देंगे, तो बोल रहे थे ब्रिटिश गवर्नमेंट तो है ही नहीं किसी काम की, ठीक है। उस, उस, उस सेंस में क्या, high taxes was one reason why the peasants and zamindars showed their resentment against the British colonial officers, ठीक है, एक कारण ये हो गया। दूसरा क्या है, rigid method of tax collection. जी हाँ, इस चीज को भी समझना, टैक्स तो ज्यादा ले ही रहे थे और ज्यादा टैक्स के साथ साथ में क्या है, वो जो टैक्स कलेक्ट करते थे ना, तो टैक्स कलेक्ट करने का तरीका भी बहुत रिजिड था, बहुत रूडली टैक्स कलेक्ट किया जाता था, मारते पीटते थे, ठीक है। मैंने आपको बताया था जैसे गोमास्तास अपॉइंट करके रखे थे उन्होंने ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। तो वो क्या करते थे, गोमास्तास को पैसे दे देते थे, पेड सर्वेंट होते थे और वो जाके टैक्स कलेक्ट करते थे। तो उनके बीच में लड़ाइयां होती थी पीजेंट्स और गोमास्तास के बीच में, लठियाल्स लेके जाते थे, लकड़ी वाले जो लोग रहते थे और डराते थे। तो इस तरह से क्या है कि जो टैक्स कलेक्शन का तरीका था वो भी बहुत ज्यादा गलत था, ठीक है। इस कारण से peasants and zamindars showed their resentment, दो रीजन हो गए। तीसरा देखो, they lost their land to British. कौन, क्या होता था, मान लो अगर किसी पीजेंट ने, किसी जमींदार ने टैक्स नहीं दे पाया टाइम पे, तो टैक्स ना देने की सजा क्या होती थी, मारना पीटना वो तो अलग है, ठीक है, वो रिजिड मेथड तो अलग चीज है। उसके बाद में अगर देखते हैं कि हाँ टैक्स नहीं दे पा रहा, तो वो जमीन जिस जमीन को उसके पूर्वज ने खून पसीने से सींचते आए हैं, किसान की जमींदार की उस जमीन को छुड़ा लिया जाता था, ठीक है। तो most of the time the peasants and the zamindars lost their land to British, ठीक है। और इसके चलते क्या हुआ, इसके चलते ये जो सारे कारण थे, तो ये सारे कारण कहीं ना कहीं पीजेंट्स के मन में क्या कर रहे थे, रिजेंटमेंट, एक डिसकंटेंट डेवलप कर रहे थे कि यार हम तो बस थक चुके हैं अब, ठीक है। अब हम अगर मान लो, अगर जैसे अब आप किसी चीज से परेशान हो, मैं बोल रहा हूं कि मैं भी उससे परेशान हूं और मैं उसकी परेशानी खत्म करने जा रहा हूं आज, मतलब आज फैसला करके आऊंगा, तो आप बोलोगे मैं भी चली देता हूं, मेरी भी परेशानी है वो। तो उसी तरह से क्या है कि जब हमने देखा कि नवाब्स की पावर डिक्लाइन हो रही तो नवाब तो वैसे ही परेशान थे, रूलर्स राजास ऐसे ही परेशान थे, ठीक है। So they were willing for a revolution, वो तो चाह रहे थे कि एक रेवोल्यूशन ले आए, एक रिवॉल्ट ले आए कि एक बार ब्रिटिश हटा दिए जाए यहां से बस देश से, ठीक है। अब उनको पीजेंट्स का भी सपोर्ट मिलेगा, क्यों? क्योंकि peasants were also dissatisfied with the British rule, ठीक है। They were also feeling a resentment against the British rule. आ गए दो कारण समझ में। अब देखो, आप ये बोलोगे चलो समझ आता है, पीजेंट्स का तो समझ में आ गया यार, बहुत दिक्कत है, बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है बेचारों को। अब अगर बात करते हैं कि पर सिपाहीज को क्या परेशानी थी, क्योंकि दिखती बात है सिपाहीज को तो यहाँ पे क्या मिल रहा है, एक जॉब मिल गई एक तरह से, ठीक है। अगर ब्रिटिश नहीं आते देश में, ब्रिटिश नहीं आते, ब्रिटिश आर्मी खड़ी नहीं होती, ब्रिटिश आर्मी खड़ी नहीं होती तो उसमें, अ, हमारे लोग काम नहीं कर रहे होते। तो सिपाहीज को तो ऐसा लगना चाहिए कि यार हमारे लिए तो हमारा सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट है ये, हम इनके अगेंस्ट में क्यों जाएं? लेकिन ऐसा नहीं है, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो सिपाहीज ने भी क्या किया, 1857 का जो रिवॉल्ट है उसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया। नवाब, रूलर्स, राजाज, पीजेंट्स, ये सब तो अपनी जगह पे थे ही, लेकिन जो बोलते हैं ना ट्रिगरिंग, जैसे गन में से जो नि-, अ, निकलती है, अ, बुलेट, तो वो कब निकलती है, जब आप ट्रिगर दबाते हो। तो ट्रिगर दबाने का काम सिपाहीज ने ही किया था 1857 के रिवॉल्ट में। जी हाँ, क्यों कैसे वो मैं समझाता हूं। देखो तो सिपाही, sepoys were also discontented with the British rule and what were the reasons for it, let me explain you. तो कारण क्या थे, they were unhappy about their pay allowances and condition of service. Simple सी चीज है, सिपाही बड़े परेशान थे कि आप काम तो दे रहे हो लेकिन काम दे रहे हो पैसे सही नहीं दे रहे हो, तो they were unhappy about their pay allowances. दूसरी कोई फैसिलिटी दे भी रहे हैं तो वो सही नहीं थी, उतनी अप्रोप्रिएट नहीं थी। तो सिपाही इन सारे कारणों से परेशान, परेशान थे। They were unhappy about the Pay, allowances and the conditions of service. Conditions of service ये चीज एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गई। कैसे? तो जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं कि नए नए रूल्स लाए किसने? ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने। ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने क्या रूल्स लाए? कुछ रूल्स ऐसे थे, some of the rules moreover violated their religious sensibility and beliefs. Religious sensibility and beliefs क्या है तो अभी यहां पे बता देता हूं, आगे फिर समझाऊंगा। ठीक, कुछ कार्टेजेस लाए थे, गन में लगाने के लिए जो गोलियां होती है, बुलेट जो होती है, तो वो कार्टेजेस जो थे तो उन्हें पहले से छीलना पड़ता था। आज की तरह माउजर नहीं होती है, ऑटोमेटेड सब कुछ, ठीक है। तो अब जब सब कुछ ऑटोमेटेड नहीं होता है आज की तरह, तो ये आप जो पबजी में खेलते हो, तो उस समय पे जो पुरानी बंदूकें होती थी उसमें कार्टेजेस लगती थी जिसे छीलना पड़ता था। कार्टेजेस की जो एक तरह से वो जो डिबिया रहती थी ना, उस डिबिया को छीलना रहता था मुंह से इस तरह से। फिर उसके बाद में क्या होता था कि जब आप छील रहे हो तो ऐसा माना जाता था कि उस पर जो कार्टेज होता है तो cartridge was being greased with cow and pig fat, ठीक है। तो काउ फैट, पिग फैट, अब ये क्या होता था, तो जैसे काउ हिंदूज के लिए क्या हो गया, मां समान हो गई, पूजा की जाती घरों में। तो सिपाही को ऐसा लगता था कि यार हमारी जो रिलीजियस सेंसिबिलिटीज हैं, हमारे जो बिलीफ्स हैं, वो कहीं ना कहीं क्या हो रहे हैं, हर्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये जो नए रूल्स आए थे, और उसके बाद में और भी देखो, ये तो एक मैंने आपको कार्टेज का एग्जाम्पल दिया है, और भी ऐसे बहुत सारे रूल थे। जैसे क्या है कि एक एग्रीमेंट होता था कि agreement to serve company in overseas expedition if required and the story. तो इसकी पूरी कहानी सुनाता हूं। देखो क्या होता है कि 1824 में, शायद 1824 में बर्मा जाना था, ठीक है। बर्मा कहां है? तो बर्मा यानी म्यांमार। अब सिपाहियों को म्यांमार ले जाना है तो उन्हें कहां से ले जाया गया? तो जैसे ये इंडिया है, ठीक है, इंडिया के बाद में यहां म्यांमार है, तो सिपाहियों को ओवरसीज ले जाया गया, मतलब समुद्र के रास्ते ले जाया गया। अब ऐसे बिलीफ्स थे हमारे ट्रेडिशन में, हमारे कस्टम में ऐसा माना जाता था कि अगर इंसान समुद्र पार करता है, ठीक है, समुद्र पार करके कहीं दूसरी जगह जाता है, तो वो अपनी अपना रिलीजन खो बैठेगा, ठीक है। तो रिलीजियस, अब देखो रिलीजन में तो बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जिसका कोई रीजन नहीं दिया जा सकता। वैसे ही एक रिलीजियस प्रैक्टिस ये भी थी, इसका कोई रीजन नहीं था। अब क्या होता है, तो जब सिपाही तो लेकिन अपने रिलीजन को फॉलो करेंगे, उतना रीजन नहीं दिखाया उन्होंने कि नहीं हम कुछ कुछ नहीं होता है सारी चीजें। तो सिपाही के लिए ओवरसीज जाके कंपनी को सर्व करना क्या है, एक तरह से अपनी रिलीजियस सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट जाने जैसा था। सिपाही ने क्या बोला कि हम समुद्र के रास्ते नहीं जाएंगे, अब ये जमीन जमीन पे ले चलो हमें, हम चलने को तैयार हैं। लेकिन ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने क्या किया, जिन लोगों ने मना किया उन्हें पनिश किया, ठीक है। फिर उसके बाद में ये इशू ठंडा नहीं हुआ था। 1856 आते आते क्या है, कंपनी एक लॉ ले आई। क्या लॉ लेके आई, तो उस लॉ के हिसाब से ये कंपलसरी कर दिया कि जो भी सिपाही कंपनी में सर्व करेगा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में, ठीक है, आर्मी में सर्व करेगा, तो उसके साथ में एक एग्रीमेंट किया जाएगा, agreement to serve company in overseas expeditions if required and story, ठीक है। तो स्टोरी जो मैंने आपको पूरी सुनाई कि पहले लोग तैयार नहीं थे, तो तैयार नहीं थे तो पहले जो नहीं जाते तो उन्हें पनिश तो किया ही किया कंपनी ऑफिशियल्स ने, उसी के साथ साथ में बाद में एक एग्रीमेंट बना दिया उन्होंने कि अब अगर कंपनी में काम करना है तुम्हें, आर्मी में काम करना है तो ओवरसीज तो जाना ही पड़ेगा। तो यहां पे क्या है, सिपाही जो थे, सिपाही को ऐसा लगने लगा कि हम क्या है, हम तो एक तरह से पिलर हैं ब्रिटिश रूल का इंडिया में, हम नहीं होंगे तो सिपाही नहीं होंगे तो चार पांच तो गोरे ऑफिसर होंगे बस, ठीक है। तो ये चार पांच गोरे ऑफिसर जो होंगे इन्हें तो कोई भी पीट देगा। हमारे बिहाफ पे तो क्या हो रहा है, हमारे बल पे तो ब्रिटिश साम्राज्य जो है वो चल रहा है इंडिया में, ठीक है। और सिपाही को ऐसा लगने लगा कि हमारे सेंटिमेंट्स जो है उन्हें हर्ट किया जा रहा है, ठीक है, हमारी वैल्यूज को, मतलब हमारे रिलीजियस वैल्यूज को किसी भी तरह से आप वेटेज नहीं दे रहे हो। तो इन सारी चीजों के चलते they were feeling very discontented, आया ना समझ में। तो पीजेंट्स का भी कारण बताया मैंने आपको और सिपाहीज को भी बताया कि why sepoys were not happy, ठीक है। अब ये पूरी जो कहानी मैंने आपको बताई, तो ये पूरी कहानी को आप रिलेट कर सकते हो कहां, पूरी कहानी को आप रिलेट कर सकते हो the peasants and the sepoys, और क्यों इन लोगों ने रिवॉल्ट ऑफ 1857 में पार्टिसिपेट किया, आया ना समझ में। तो इस तरह से उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है और वो कंट्रीब्यूशन के पीछे के कारण जो बैकग्राउंड रहा है कि क्यों उन्होंने कंट्रीब्यूट किया, वो मैंने सारा आपको क्या किया है इस वीडियो लेक्चर में बताया है, ठीक है। Also sepoys were unhappy with what was happened in countryside, हाँ ये चीज भी समझ लो। तो एक कारण तो ये हो गया सिपाही का कि जितने भी सिपाही थे तो वो सारे सिपाही रेडी नहीं थे कि किसी भी तरह से वो सर्व करें, ठीक है। अब दूसरा कारण भी समझो, also sepoy were unhappy with what was happening in countryside. Countryside मतलब क्या है? कंट्री साइड मतलब ये गांव, ठीक है। अब गांव में कौन? पीजेंट्स। तो देखो दिखती बात है कि उस समय जो सिपाही की तरह कंपनी में सर्व कर रहा है उसकी फैमिली कहीं ना कहीं, उस समय उतना अर्बनाइजेशन नहीं हुआ था ना, उतने शहर शहरीकरण उतना नहीं हुआ था। तो जब उतने शहर नहीं थे तो ऐसा नहीं कि उनके पेरेंट्स जो हैं तो कोई डॉक्टर है कोई इंजीनियर है, सभी लोगों के जितने भी सिपाही तो सभी के पेरेंट्स सभी की रूट्स तो कंट्री साइड में ही जुड़ी होगी, सभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी गांव से आए होंगे। अब जब वो किसी ना किसी गांव से आए थे और उन्हें पता लगा कि गांव में इस तरह से सफर कर रहे हैं लोग, पीजेंट्स जो हैं, किसान जो है, जमींदार जो है, वो सफर कर रहे हैं, उन्हें बहुत टैक्स देना पड़ रहा है, टैक्स कलेक्शन का मेथड बहुत गलत है और ब्रिटिशर्स उनकी जमीन छुड़ा ले रहे हैं। अब हो सकता है कि किसी की जमीन छुड़ाई गई और वो सिपाही हो, ठीक है, उसके भाई की जमीन छुड़ाई गई हो, उसके पिताजी की जमीन छुड़ाई गई हो, तो इसके चलते क्या सिपाही को ऐसा लगता था कि यार ब्रिटिश जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स हैं गलत कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए इन्हें, ठीक है। तो गुस्सा धीरे अंदर ही अंदर क्या होता जा रहा था, भरता जा रहा था। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में लाइन बताई, बूंद बूंद से घट भरता है। तो देखो क्या है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने रूलर्स को एक तरह से अपने अगेंस्ट में कर दिया, ठीक है, यहाँ पे पीजेंट्स को अपने अगेंस्ट में कर दिया। अब सिपाहीज भी उनके अगेंस्ट में हो गए, क्यों? क्योंकि सिपाहीज अभी तक जो क्या मानते थे कि हमें तो कंपनी को सर्व करना है। जैसे आपने फिरंगी मूवी देखी है, फिरंगी मूवी में कुछ कुछ पार्ट इससे जुड़ा हुआ है, मतलब कि किस तरह से एक सिपाही कंपनी के टुवर्ड्स लॉयल होता था, लेकिन कंपनी उसके सेंटिमेंट समझने को तैयार नहीं होती थी, और जिसके चलते क्या है, जिसके चलते सिपाही के मन में भी आ गया कि बस इनफ इज इनफ, वो वाली केस थी यहाँ पे, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका, तो रिफॉर्म। अब मैंने आपको स्टार्टिंग वाले इंट्रोडक्टरी वीडियो में बताया था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने over the period of time reform लाने की कोशिश करी, बदलाव लाने की कोशिश करी, और जो बदलाव लाने की कोशिश करी तो उसके चलते क्या हुआ, उसके चलते लड़ाइयां हुई, ठीक है, उसके चलते लड़ाइयां हुई या फिर लोग तैयार हुए कि अब तो बहुत हो गया, अब रिबेल करना ही पड़ेगा, रिवॉल्ट लाना ही पड़ेगा। तो वो क्या है वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। आई होप यहां तक चीजें समझ में आई हैं, किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे responses to reforms. Responses to reforms, किस तरह के रिफॉर्म्स और किसके रिस्पॉन्सेस। जी हां, देखिए समझिए, पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि क्यों पीजेंट्स और जमींदार्स और उसी के साथ साथ में जो सिपाही थे उन लोगों ने रिवॉल्ट ऑफ 1857 में पार्टिसिपेट किया होगा। ठीक है, अब देखो हम जब ये देख रहे थे कि why different set of peoples participated in, why different set of people participated in revolt of 1857, तो उसमें हमें एक चीज ये भी देखना है कि 1857 का रिवॉल्ट सिर्फ लोगों के पार्टिसिपेशन से ही नहीं था। ठीक है, लोगों के पार्टिसिपेशन के कारण भी हमें समझना जरूरी है। अब लोगों के पार्टिसिपेशन के कारण में मैंने आपको स्पेसिफिक ग्रुप्स के तो बता दिए कि क्यों पीजेंट्स ने किया होगा, क्यों जमींदार ने किया होगा, ठीक है, क्यों रिवोल्ट में पार्टिसिपेट जो है तो वो नवाब, वहां के जो लोकल रूलर्स राजा थे उन लोगों ने किया होगा। ये तो यहां तक तो समझ में आया। एक जो मेजर कारण रहा है किस चीज का, एक जो मेजर कारण रहा है 1857 के रिवॉल्ट का, तो वो ये है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में जो ऑफिशियल्स थे तो उन ऑफिशियल्स ने रिफॉर्म लाने की कोशिश करी। ठीक है, बहुत सारे रिफॉर्म्स लाने की कोशिश करी। अब वो जो रिफॉर्म्स लाने की कोशिश कर रहे थे तो देखो रिफॉर्म तो बहुत अच्छी चीज होगी ना। मान लो अगर कुछ रिफॉर्म ला रहे हैं, वो मान लीजिए कि सती प्रथा थी, जैसे आपके मन में सवाल आया होगा, तो उसको बदलाव लाने की कोशिश करी, लेकिन हमारे लोगों ने इन रिफॉर्म्स के अगेंस्ट में वॉलेंटली रिस्पॉन्ड किया। ठीक है, हमारे लोगों ने क्या किया, बोला कि नहीं आप बदलाव जो ला रहे हैं ना, ये बदलाव सही नहीं ला रहे हैं। ठीक है, कैसे क्या पूरी कहानी समझाता हूं। देखो क्या होता है, तो British officials believed that Indian society had to be reformed. British officials ने सीधा सा सोच लिया कि इंडियन सोसाइटी में बहुत सारे क्या हैं, ड्रॉबैक्स हैं, बहुत सारे इविल्स हैं, ठीक है, बहुत सारी परेशानी है, बहुत सारी समस्याएं हैं, तो उन समस्याओं में सुधार की जरूरत है। किसने बोला ये? ये ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने बोला। ठीक है, तो वो सुधार की जरूरत है और उनके पास पावर है, उनके पास गवर्नमेंट है, तो उन्होंने लॉज पास करना चालू कर दिए। ठीक है, और जब ये लॉज पास करना चालू किए तो उसमें क्या होता है, दे दे पास दी लॉज, ठीक है, to stop the practice of sati. ठीक है, laws were pass to stop the practice of sati. Sati क्या होती है मैं आपको बताता हूं। सती प्रैक्टिस जो होती है तो एक प्रैक्टिस होती है जिसमें क्या होता है, अगर किसी की डेथ हो जाती है, मान लो किसी मैन की डेथ होती है, तो उसकी जो वाइफ है, उसकी वाइफ को क्या करना होता है, अपने आप को फ्यूनरल प्रे पे, फ्यूनरल प्रे समझते हैं मतलब जो चिता होती है, तो उस चिता के ऊपर क्या करना होता है, जलाना होता है अपने आप को जिंदा, समझ रहे हो। तो क्या होता है, अगर किसी के हस्बैंड की डेथ होती है तो उस महिला को, कुछ महिलाएं इच्छा से करती थी और कुछ महिलाओं को फोर्स किया जाता था कि नहीं तुम्हें क्या है अपने पति के साथ में सती परफॉर्म करना होगी, ताकि ये बता सके कि हाँ तुम अपने पति से कितना प्यार करती थी, तुम प्योरिटी का एक वो दे रही हो, एग्जाम्पल दे रही हो। तो इस तरह से सती प्रथा जो थी, सती प्रथा को परफॉर्म किया जाता था कब सती प्रथा को परफॉर्म किया जाता था इंडिया में? ड्यूरिंग ब्रिटिश टाइम, ठीक है। तो ब्रिटिश टाइम तक इस चीज को परफॉर्म किया जा रहा था। अब ब्रिटिशर्स ने जब ये देखा कि यार ये क्या प्रैक्टिस है, ठीक है, तो इसके पीछे कोई लॉजिक ही नहीं, बस शास्त्रों में लिखा है या शास्त्रों में भी नहीं लिखा है वो तो, तो वो कुछ क्या कर दिया गया है, कुछ, आ, कुछ लोगों ने इस तरह से रूल्स बना लिए हैं, सारी चीजें, ब्राह्मणिकल डोमिनेशन। तो उसके चलते क्या है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ऑफिशियल्स थे उन लोगों ने बोल दिया कि we are passing a law to stop the practice of sati, ठीक। अब क्या होता है, लोगों ने इस चीज को ऐसा देखा, कैसे प्रिज्यूम किया कि ये हमारे रिलीजियस मैटर में इंटरफेयर कर रहे हैं। चलो ये तो अच्छे के लिए किया, ठीक है, मैं एग्री करता हूं कि ब्रिटिशर्स ने अच्छा किया होगा, लेकिन अगर जैसे दूसरी चीजें देखें तो they encourage the remarriage of widows, ये भी कोई गलत नहीं है, लेकिन उस टाइम पे लोगों का क्या लगा, मतलब सोसाइटी बहुत ऑर्थोडॉक्स थी, तो सोसाइटी में लोगों को ऐसा लगने लगा कि ये फिर इंटरफेरेंस है हमारे रिलीजियस मैटर में, कोई विधवा है तो विधवा की शादी कैसे कर दी जाए, इस तरह की बातें करते थे उस समय पे लोग, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं, ठीक है। तो ये इस चीज को क्या है, लेकिन ब्रिटिश को ऐसा लगा कि यार कोई लड़की है जिसकी अभी शादी हुई है अठारह साल में, बीस साल में, उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, लेकिन उस लड़की के सामने तो पूरा जीवन पड़ा है, तो उसकी फिर से शादी कर दो। तो दे एंकरेज, ठीक है, they encourage the remarriage of widows, ऐसे लॉज पास करे, विडो रीमैरिज एक्ट लाए, तो चैप्टर सेवन में पढ़ेंगे हम सब कुछ, ठीक है, इसी साल पढ़ोगे आप। तो ये जो इस तरह के लॉज लाए, तो वो लॉज ब्रिटिशर्स ने रिफॉर्म लाने के लिए लाए, ठीक है, they tried for reform, but what were the responses towards it, ठीक है। तो ये जो रिस्पॉन्स क्या दिया, मिला, रिस्पॉन्स सिंपल सा मिला कि हमारे लोगों ने ऐसे परसीव करा कि ये हमारे रिलीजियस मैटर में इंटरफेयर कर रहे हैं, ठीक है, ब्रिटिश ऑफिशियल्स हमारे रिलीजियस मैटर में इंटरफेयर कर रहे हैं और हमें, हम वो बिल्कुल भी टॉलरेट नहीं करेंगे। तो इस तरह का क्या किया, इस तरह का एक आउटलुक रखा हमारे लोगों ने, हमारे देश की जनता ने, ठीक। अब उसके बाद में क्या है, English language education was promoted. अब इंग्लिश लैंग्वेज, तो यहां पे हमारे लोगों को ऐसा लगा कि यार हमारी जो मातृभाषा है उसके, उसे क्या किया जा रहा है, नेग्लेक्ट किया जा रहा है, हमारा जो पुराना एजुकेशन सिस्टम था, ये सारी चीजें देखो, ये जो मैं आपको अभी बता रहा हूं ना रिफॉर्म वाली चीज है, इसे ध्यान रखना क्योंकि एक चैप्टर है आपका विमेन कास्ट एंड रिफॉर्म, तो विमेन कास्ट एंड रिफॉर्म को स्पेसिफिकली पढ़ेंगे हम, उसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि इन्होंने इंग्लिश एजुकेशन को प्रमोट किया, तो हमारे लोगों को ऐसा लगा कि हमारी लोकल लैंग्वेज जो है, नेटिव लैंग्वेज जो है, वो कहीं ना कहीं गुम हो जाएगी, ठीक है, उसे क्या किया जा रहा है, उसे सप्रेस किया जा रहा है। और तो और अब फिर ब्रिटिश ने क्या, ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने क्या कर दिया, ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने ऐसे लॉ बना दिए कि जिसके चलते कोई भी यूरोपियन अगर, अ, स्कूल वगैरह लगा रहा है यहाँ पे, इंग्लिश, अ, मीडियम में स्कूल प्रो-, अ, एजुकेशन प्रोवाइड करने के स्कूल्स वगैरह लगा रहा है, तो उसे जमीनें आसानी, आसानी से मिल जाती थी। अब जमीनें मिलती थी तो जमीनें किसकी छुड़ाई जाती थी, किसानों की। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं वो रिफॉर्म के नाम पे कर रहे थे और हमारे लोगों को अंदर ही अंदर गुस्सा बढ़ते जा रहा था। फिर क्या होता है, 1850 में a law was passed to make conversion to Christianity easier, ठीक है, मतलब ऐसा लॉ बना दिया गया है कि कोई अगर क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो रहा है, देखो धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं हम, और धर्म परिवर्तन को ब्रिटिश ऑफिशियल सपोर्ट कर रहे हैं बाय लॉ, बाय लॉ, ठीक है, कानून बना दे रहे हैं। ऐसा बोल दिया कि अगर कोई, अ, किसी एक रिलीजन से क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होता है तो उसे क्या मिल जाएगा, अपनी पूरे पूर्वजों की प्रॉपर्टी बहुत आसानी से मिल जाएगी। तो ये क्या कर रहे हैं, एक तरह से बहुत मैनिपुलेट कर रहे थे, रिफॉर्म के नाम पे क्या कर रहे थे, दोनों चीजें हैं, रिफॉर्म लाए भी है, कुछ अच्छे रिफॉर्म भी लाए उन्होंने, और कुछ रिफॉर्म के नाम, नाम पे क्या कर रहे थे वो हमारे लोगों को एक्सप्लॉइट कर रहे थे। जब हमारे लोगों ने ये सारी चीजों को ऑब्जर्व किया, बूंद बूंद से घट भरता है, तो यहाँ पे हमारे लोग परेशान हो गए थे, ठीक है ना। देर वर मेनी प्रॉब्लम्स, ठीक है, क्या प्रॉब्लम्स थी? तो many Indians began to feel that British were destroying their religion, their social customs and their traditional way of life. तो बहुत सारे लोगों को समझ में आया ये, हमारे लोगों को ऐसा लगने लगा कि इसमें तो बहुत समस्याएं, बहुत सारी प्रॉब्लम है। ब्रिटिश क्या कर रहे हैं यहाँ पे, British are destroying the religion, ठीक है, रिलीजन, रिलीजियस वैल्यूज को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, social custom, traditional way of life जो हमारे इंडियंस की थी उसे पूरी तरह से खत्म करने की कोशिश की जा रही है। जब ये फील किया हमारे लोगों ने तो उन्होंने क्या किया, ठीक है, उन्होंने कमर कस ली फॉर अ रिवॉल्ट, ठीक है, रिवॉल्ट ऑफ 1857 में पार्टिसिपेट करने के लिए उन्होंने सभी लोगों ने, चाहे वो कोई भी हो, पीजेंट हो, चाहे राजा हो, चाहे वो जमींदार हो, चाहे वो, अ, सिपाही हो, ठीक है, सभी लोगों ने क्या किया, कमर कस ली, क्योंकि ये एक मेजर डोमेन हो गया ना। रिलीजन हर इंसान फॉलो कर रहा था और हर इंसान को रिलीजियस सेंटिमेंट्स बहुत ज्यादा क्या थे, प्रिय थे। अब उसके चलते क्या होता है, उसके चलते जब लोगों ने देखा कि यार हमारे रिलीजियस वैल्यूज के ऊपर क्या किया जा रहा है, प्रहार किया जा रहा है, ठीक है, they are attacking on our religious values, तो उसके चलते फिर हर इंसान ने इस चीज को, रिवॉल्ट को सपोर्ट किया कि नहीं, अब तो एक बार हमें क्या करना होगा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को यहां से उखाड़ के फेंकना ही होगा। अब आपके मन में इस मासूम से बच्चे की तरह एक डाउट आया होगा, आ, सर एक क्वेश्चन है क्या कि रिफॉर्म तो बहुत अच्छे होते हैं ना सर, फिर, फिर रिफॉर्म जब इतने अच्छे होते हैं तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट में क्यों हमने रिवॉल्ट किया? तो देखो रिफॉर्म अपनी जगह, मैं वही कह रहा हूं, मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बताया कि रिफॉर्म अपनी जगह है, जैसे सती प्रथा बैन करना, विडो रिमैरिज, ये ठीक है, वेल बहुत बढ़िया है, लेकिन आप वो रिफॉर्म की आड़ में जो मैनिपुलेशन ला रहे हैं वो बेकार था, ठीक है। और इसी के चलते क्या है कि लोगों ने रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट किया, उन्होंने देखा कि ये रिफॉर्म जो है तो ये रिफॉर्म पॉजिटिव नहीं है, ठीक है, the responses to the reforms were very much revolting, ठीक है, बहुत ज्यादा रिवॉल्टिंग रिस्पॉन्स थे कि नहीं नहीं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी गलत कर रही है और कर रही थी गलत, ठीक है। So this was all about this topic, ठीक है, ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने। I hope यहां तक चैप्टर का एक पार्ट आपको समझ में आया कि जो 1857 का रिवॉल्ट हुआ तो उस रिवॉल्ट के पीछे का बैकग्राउंड क्या रहा, ठीक। अब जैसे ये रिवॉल्ट है ना 1857 का, तो 1857 के रिवॉल्ट के पहले तक की कहानी और जो बैकग्राउंड बन रहा था तो वो बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया। अब यहां से हम आगे चलाएंगे कहानी को, ठीक है, आगे इन द सेंस अभी आफ्टर वाले पार्ट पे नहीं जाएंगे, अभी मतलब हम ये वाला पार्ट देखेंगे कि क्या-क्या हुआ आखिर रिवॉल्ट में, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो से कवर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो का जो टॉपिक है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो है थ्रू दी आईज, ठीक है, थ्रू दी आईज ऑफ, हाँ, through the eyes of the people. तो through the, through the eyes of the people में क्या है, आपको ये देखना है, समझना है कि जो जनता थी तो वो जनता ने क्या देखा रिवॉल्ट में। तो अलग-अलग मिक्स्ड थोड़े से आइडियाज हैं उसमें, दो सोर्स बेस्ड जो डेटा है उसे पढ़ेंगे और समझेंगे कि कैसे क्या चीजें हुई हैं। फाइन।
I hope यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे through the eyes of the people. ठीक है, अब देखिए क्या है, आपको यहां पे समझना होगा इस चीज को कि अभी तक जो हमने देखा, तो अभी तक हमने क्या देखा कि एक ग्राउंड बन गया था। किस चीज के लिए? फुटबॉल नहीं खेलना है, एक ग्राउंड बन गया था रिवॉल्ट ऑफ 1857 के लिए। ठीक, अब वो जो पूरी सिचुएशन डेवलप हुई थी उस सिचुएशन को लोगों ने कैसे देखा, तो through the eyes of the people में हम वही पढ़ने वाले हैं कि how people perceived the conditions before the revolt of 1857। ठीक है, जो भी फैक्टर जो ट्रिगर कर रहे थे ना कि हां अब रिवॉल्ट होगा, तो उन, उन सारे फैक्टर्स के कारण से जो स्थिति बनी थी, जो परिस्थितियां देखने को मिल रही थी, तो वहां पे लोगों ने कैसे चीजों को परसीव किया, how they perceived, उनका क्या दृष्टिकोण रहा होगा। तो अब हम वही देखने वाले हैं through the eyes of the people कि हम देखेंगे लोगों ने किस तरह से चीजों को देखा। ठीक है, तो देखो यहां पे रिवॉल्ट जो हुआ, ठीक है, तो लोगों के द्वारा ही हुआ है, दिखती बात है। और रिवॉल्ट क्या बताता है? लोगों का माइंडसेट बताता है, mindset of the people. Revolt में लोगों का क्या माइंडसेट रहा, लोगों ने किस तरह से देखा। अब मान लो क्या हो रहा है, जैसे कि एग्जाम्पल देते हैं, तो एक एग्जाम्पल के लिए जैसे हम देखें क्या कि एक इंसान था, वो दौड़ रहा था, तो उसको देखने वाला क्या, देखने वाला तो ये भी सोचता है कि ये कुछ गलत काम करके दौड़ रहा होगा। ठीक है, अब देखने वाला क्या देख सकता है कि नहीं नहीं वो अपनी हेल्थ कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए दौड़ रहा होगा। कोई ये भी सोच सकता है क्या कि उसके पीछे शायद कोई, अ, कोई उसे पकड़ रहा होगा, कोई या फिर किसी कारण से डर के मारे दौड़ रहा होगा। तो देखने वाले के पर्सपेक्टिव अलग हो सकते हैं। तो उसी तरह से जो रिवॉल्ट हुआ है ना, तो रिवॉल्ट में क्या होता है, देखो यहां पे समझो, ये जो रिवॉल्ट हुआ है तो इस रिवॉल्ट में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, और लोगों ने जब पार्टिसिपेट किया तो लोगों के माइंडसेट भी अलग-अलग रहे होंगे। ठीक है, तो अब हमारे पास में क्या है, हमारे को यह देखना है कि what people were seeing at that time. ठीक है, लोगों ने किस तरह से रिवॉल्ट को देखा, वो जो सिचुएशन डेवलप हुई उसे कैसे देखा। तो दो सोर्स है आपके, the list of 84 rules और दूसरा है there was soon excitement in every regiment. ठीक है, तो इन दोनों सोर्सेस के थ्रू आपको यह समझना होगा इस चीज को कि, उम, क्या लोगों का पर्सपेक्टिव रहा था। यहां पे जैसे, अ, एक बुक है मझा प्रवास, ये किसके द्वारा लिखी गई है, सोर्स में बताया विष्णु भट्ट गोडसे। ठीक है, तो ये, अ, ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते थे और ये क्या, अ, मथुरा जा रहे थे। ठीक है, ऑन, अ, ऑन there, ये मथुरा जा रहे थे अपने अंकल के साथ में। ये इनकी बुक है मझा प्रवास। मझा प्रवास मतलब क्या होता है, प्रवास का मतलब समझते हो आप, मूवमेंट जो होता है प्रवास। तो मझा उनका जो प्रवास था उसके बारे में उन्होंने बताया अपनी बुक में कि, अ, 1857 के पहले क्या है, अ, वो अपने अंकल के साथ में देयर, अ, देयर इन्होंने गलत लिखा यहाँ पे, ठीक है, देयर Their journey to attend a yajna being organised in Mathura and their observations. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि, अ, जब उनके अंकल और वो दोनों मिलके कहाँ जा रहे थे, मथुरा जा रहे थे। तो मथुरा, अ, एक यजना, एक कह सकते हैं रिलीजियस सेरेमनी के लिए जा रहे थे। तब वहाँ पे उनको रास्ते में कौन मिलते हैं, कुछ सिपाही मिलते हैं। कुछ सिपाही उन्हें क्या बोल देते हैं, तो, अ, सिपाही उन्हें मना बोल देते हैं कि आपको क्या है, आपको नहीं जाना है आगे। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा एक अपहीवल होने वाला, एक रिवॉल्ट होने वाला है। तो सिपाही ने उन्हें चेतावनी दे दी थी कि आगे मत जाना। क्यों? क्योंकि आगे एक रिवॉल्ट होगा और रिवॉल्ट में तुम कहीं फंस गए, ठीक है, तो दिक्कतें हो जाएगी तुम्हें बहुत सारी। ठीक है, अब वो रिवॉल्ट के पीछे कारण क्या बताया गया, तो पूरा कारण भी समझो, जैसे वो एक्सप्लेन करते हैं उन्हें। ठीक है, the English were determined to wipe out the religion, uh, religions of Hindus and Muslim. They had made a list of eighty-four, uh, 84 rules and announced these in gathering of all big kings, uh, and princes in, uh, Calcutta. ठीक है, तो, अ, ब्रिटिशर्स ने ये डिसाइड कर लिया कि हिंदू मुस्लिम के रिलीजन को क्या करना है, पूरी तरह से वाइप आउट करना है। इसके लिए उन्होंने बहुत सारे रूल्स वगैरह बना लिए और राजाओं को बता दिए, लेकिन राजा इससे खुश नहीं है। तो they said that the kings refuse, ये मतलब ये बात उन्हें सिपाहीस ने बताई थी। तो विष्णु, अ, क्या नाम है उनका, ठीक है, हाँ, विष्णु भट्ट गोडसे जो है, तो वो अपनी बुक में लिखते हैं ऐसा कि, अ, सिपाहीस ने उन्हें बताया, they said that the kings refuse to accept these rules and warned the English of, uh, dire consequences, uh, consequences and massive upheaval if these are implemented. तो राजा जो थे, जिन नवाबों को उन्होंने बताया कि 84 रूल्स को हम इंप्लीमेंट करने वाले हैं, अगर इंप्लीमेंट करेंगे तो हमारे, अ, हमारी जो राज्य की जो भी प्रजा है वो क्या करेगी, वो एक मैसिव अपहीवल कर देगी, आपके अगेंस्ट में रिवॉल्ट कर देगी। उन्होंने सारे राजा नवाब सभी लोगों को जिनको बुलाया था उन्होंने चेतावनी देके आ गए ब्रिटिशर्स को। ठीक है, अ, रिटर्न, अ, ये हो गया यहाँ तक। फिर that the king all return to their capitals in great anger, all the big people began making plans. The date was fixed for the war of, uh, religion and the secret plan had been circulated from the cantonment in Meerut by letters sent to different cantonments. तो सिपाहीज को भी इंक्लूड किया जाएगा और सभी जगह क्या है बात फैल गई है। तो इस तरह से, अ, विष्णुदत्त गोडसे जो है तो अपनी बुक में इन सारी चीजों को क्या करते हैं, विष्णु भट्ट गोडसे अपनी बुक में इन सारी चीजों को स्पेसिफाई करते हैं और वो बताते हैं। तो आप अगर देखोगे through the eyes of the people, तो लोगों ने एक पर्सपेक्टिव बताया है आपको, एक डायमेंशन से, इस डायमेंशन से देखने की कोशिश करो कि जो रिवॉल्ट ऑफ 1857 होने वाला है, तो इस रिवॉल्ट ऑफ 1857 के पहले लोग भाप चुके थे कि देश में कुछ बड़ा होने वाला है। जैसे ऐसा रहता है ना कि, अ, एक एग्जांपल लेते हैं, अ, ये कोरोना सिचुएशन में आपको लगा कि केसेस बढ़ने वाले हैं भैया, ठीक है, तो स्टार्टिंग में एकदम जब लॉकडाउन लग रहा था तो केसेस बढ़ रहे थे, तो लोगों को ऐसा लग गया कि हाँ केसेस बढ़ रहे हैं, दिक्कत हो सकती है, देश बंद हो सकता है, लोगों ने भाप लिया उस चीज को, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पे भी, अ, जो लोग ऑब्जर्व कर रहे थे चीजों को, उन्होंने देख लिया कि हाँ रिवॉल्ट जो है वो तो होना तय है, ठीक है। अब दूसरा जो सोर्स है तो क्या है, there was soon excitement in every regiment. तो इसमें क्या है, मेमोरीज ऑफ सूबेदार सीताराम पांडे, ठीक है, सूबेदार सीताराम पांडे एक सिपाही थे, इन्होंने 48 इयर्स तक कंपनी, अ, ब्रिटिश आर्मी में सर्व किया, ठीक है, ब्रिटिश आर्मी में सर्व किया ये, अ, फ्रॉम सिपाही टू सूबेदार, तो सिपाही की रैंक से सूबेदार तक गए, सूबेदार तक बने, ठीक है। और इन्होंने इन्होंने जब रिवॉल्ट ऑफ 1857 में क्या किया, ब्रिटिश का साथ दिया था, मतलब इन्होंने अपनी एक बुक लिखी उसमें सारी चीजें बताई गई, तो उन्होंने ब्रिटिश का साथ दिया और जो रिवॉल्ट हुआ तो उसे सप्रेस करने में मदद की। और जब वो रिवॉल्ट को सप्रेस कर रहे थे तो जो रेबल्स थे, जो बागी लोग थे ना, जो जिन लोगों ने आवाज उठाई थी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, तो उन बागियों में इनके खुद के बेटे भी थे और इन्होंने अपने बेटे की मृत्यु होते देखी अपनी आंखों के सामने, ठीक है। But he was loyal to the British, तो मतलब ये उनके अंदर की वो एक क्वालिटी कह सकते हो आप कि his loyalty towards British was more. अब वो बात अलग है कि इन्हें भी रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट कर लेना चाहिए था, लेकिन वो उनका पर्सपेक्टिव है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, तो उन्होंने बुक लिखी और उस बुक को फिर क्या है, जो कमांडिंग ऑफिसर थे उस समय रिवॉल्ट में, रिवॉल्ट को सप्रेस करने में, नॉर्गेट, तो उन्होंने, उन्होंने बुक अवधि लैंग्वेज में लिखी थी, ठीक है, तो अवधि टू इंग्लिश ट्रांसलेट करी। अब उस बुक में इन्होंने एक पर्सपेक्टिव बताया क्या, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिवॉल्ट को सपोर्टिंग पर्सपेक्टिव देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो पर्सपेक्टिव देखने को मिलेगा आपको किसका, सूबेदार का, ठीक है, सूबेदार सीताराम पांडे का। तो उनका जो पर्सपेक्टिव है वो क्या था, वो पर्सपेक्टिव था कि जो राजा वगैरह गए थे, ये सोर्स वन जो हमने पढ़ा, ठीक है, कि राजा वगैरह जो गए थे, तो राजा वगैरह क्या कर रहे हैं, सिपाही जितने भी हैं सिपाही, तो सारे सिपाही को वो क्या कर रहे हैं, राजा वगैरह एक तरह से बहकाने की कोशिश कर रहे हैं और राजा अपनी गादी बचाना चाहते हैं, अपना सिंहासन बचाना चाहते हैं। इसके चक्कर में वो क्या है कि वो ब्रिटिश के अगेंस्ट में एक कह सकते हैं पूरा कॉन्स्पिरेसी प्लान कर ली उन्होंने और रिवॉल्ट होगा, ठीक है। तो आपको यहां पे देखना through the eyes of people, तो मिक्स्ड इमोशंस है, थोड़े से मिक्स्ड इमोशंस है, मिक्स्ड पर्सपेक्टिव्स है, और इस बीच में लोगों ने लेकिन एक चीज तो क्लियर थी कि ये देख लिया कि हाँ रेवोल्यूशन तो होगा भाई, ठीक है, एक रिवॉल्ट, एक बड़ा, एक बड़ी लहर तो आना तय है। ये सारा सब कुछ हमने देखा इस वीडियो लेक्चर में। I hope आपको यहां तक चीजें समझ में आई हैं कि कैसे क्या चैप्टर चल रहा है हमारा, ठीक है। अब हमने बैकग्राउंड देख लिया था, देखो अभी तक हम चैप्टर में कहां पहुंच गए, ठीक है, ये रिवॉल्ट है, तो 1850, राइटिंग गंदी हो गई है अब कुछ थोड़ी सी, तो 1857, ठीक है। अब क्या होता है 1857, यहां पे हमने अगर देखा तो यहां तक अभी हमने पूरा बैकग्राउंड समझ लिया कि नवाब्स की पोजीशन डिक्रीज होते चले जाती थी, रिफॉर्म एक कारण हो गया, पीजेंट और सिपाहीज वगैरह जो थे वो डिसकंटेंटेड फील कर रहे थे ब्रिटिश एक्शंस के कारण, ठीक। अब हमने एक पर्सपेक्टिव देख लिया, एक रैंडम स्टैंड अलोन टॉपिक था। अब हमें देखना है कि रिवॉल्ट वाले टाइम पीरियड में हुआ है क्या, तो अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम यही चीजें पढ़ने वाले हैं, फाइन, कि रिवॉल्ट में क्या क्या हुआ, कैसे रिवॉल्ट स्प्रेड होता है, फाइन। यहां तक किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. एक और चीज, इसमें कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं आने वाला है, बस हमने उसे रेफरेंस के लिए समझा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे a mutiny becomes a popular rebellion, ठीक।
अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो पिछले वीडियो तक मैंने आपको एक बेसिक जो फाउंडेशन बना था किस चीज के लिए, तो जो फाउंडेशन बना था रिवॉल्ट ऑफ 1857 के लिए, वो फाउंडेशन के कारण समझाया कि हाँ हाँ ऐसा ऐसा हुआ, लोग डिसकंटेंटेड थे और रिवोल्ट हो सकता है, ठीक है। फिर लास्ट वीडियो जो था तो उसमें हमने डिस्कस किया कि लोग क्या, लोगों का क्या पर्सपेक्टिव था, लोग किस तरह से सिचुएशन को देख रहे थे, भाप रहे थे बिफोर, ठीक है, जस्ट बिफोर दी रिवॉल्ट। ये, ये सारा सब कुछ कंप्लीट कर चुके हैं हम यहां तक। अब आगे क्या पढ़ेंगे हम, अब हम पढ़ेंगे mutiny becomes a popular rebellion. क्या चीज है ये? देखो म्यूटिनी का मतलब क्या होता है, म्यूटिनी मतलब सिंपल सी चीज है, गदर। गदर क्या, तो वो सनी देओल वाली मूवी, ठीक है, वो, वो शब्द जो है गदर, तो गदर का मतलब समझो। गदर मतलब क्या है कि आप छोटे लेवल पे क्या करते हो, एक तरह से चेंज लाने के लिए, कुछ, अ, बदलाव लाने के लिए आप क्या कर देते हो, वहां पे, अ, लड़ रहे हैं या फिर प्रोटेस्ट कर रहे हैं किसी भी तरह से, तो वो म्यूटिनी। तो mutiny becomes a rebellion, popular rebellion. Rebellion मतलब क्या, बड़े लेवल पे विद्रोह। तो ये, ये छोटा सा गदर मचा है, ये गदर किस तरह से एक बड़ा विद्रोह बनती है, हमें इन दोनों चीजों को जोड़ना है। वही बताया, mutiny becomes a popular rebellion. तो छोटे लेवल पे जो, अ, अ, म्यूटिनी होती है वो एक रेजिमेंट के अंदर क्या होता है, सिपाही रेबल कर जाते हैं, रेबल कर जाते हैं, बागी हो जाते हैं। तो वो वहां से वो सिपाही रेबेलियन से लेके वो पूरे के पूरे देश में एक बड़ी आजादी की लड़ाई, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला गया है इसे, ठीक है। तो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस तक कैसे पहुंच गई है, ठीक है, वो पूरी कहानी समझो अब यहाँ पे। तो क्या होता है, अ, पहले एक चीज समझ लो कि आपने देखा होगा हिस्ट्री में सिर्फ ब्रिटिश रूल, कॉलोनियल रूल से मतलब नहीं है, ठीक है। हिस्ट्री में बहुत से समय पे ऐसा देखने को मिला है, चाहे वो अब कोई इंडियन रूलर रहा हो, इंडियन इंडिजीनियस रूलर रहा हो, कोई बाहर से आया हो, कोई मुगल रूलर रहा हो, कोई भी रहा हो, हर रूलर के अंडर में क्या होता है कि छोटे मोटे लेवल पे म्यूटिनीज होती रहती है। लोग क्या हो जाते हैं, विद्रोह, अ, मतलब, अ, गदर मचाते हैं, ठीक है, प्रोटेस्ट करते हैं। अब क्या होता था, लोग तो प्रोटेस्ट करते तो struggle is not a new phenomena, ठीक, ये हमें ऐसा नहीं है कि पहले कभी हुआ ही नहीं हो स्ट्रगल जैसा कुछ, ठीक है। तो it was not a new phenomena, struggles तो होती रहती थी, लेकिन जब ये स्ट्रगल इस लेवल पे आ जाए कि the power of state breaks down, the power of state breaks down मतलब कि बोलते ना कि, अ, सिंहासन हिला दिया, तो उस तरह से अगर कोई किसी तरह से, अ, प्रोटेस्ट करता है, कोई अपनी आवाज उठाता है कि सिंहासन हिल जाए, the power of state breaks down, तो गवर्नमेंट की जो पावर है, गवर्नमेंट को ऐसा लगे कि भैया गई भैंस पानी में, उस तरह की सिचुएशन डेवलप होती है तो रेबेलियन बनती है। अब आप वही बोलोगे तो क्या ऐसा हुआ था 1857 में? आपके मन में सवाल आया होगा कि 1857 में हमें आजादी बस मिलते मिलते ही रह गई। तो जी हाँ, 1857 में हम उस पोजीशन में आ गए थे कि थोड़ा और मजबूत रहते अगर, ठीक है, थोड़े, अ, कह सकते हैं कि तारे हमारे फेवर में रहते तो, अ, हम आजादी शायद 1857 में ही पा लेते। लेकिन अब बहुत सारी चीजें वो तो हिस्ट्री है, देखो हिस्ट्री में कभी भी ये नहीं पढ़ा जाता है कि अगर ऐसा हो जाता तो क्या होता है, नहीं हुआ ना, चलो आगे बढ़ो। तो उस तरह से हिस्ट्री में हम हमेशा यही पढ़ते हैं कि जो हुआ, ठीक है, अगर हो जाता तो क्या होता वो अलग बात है, ठीक है, तो वो नहीं हो पाया। तो ये जो हमारी स्ट्रगल थी वो इतनी मजबूत थी लेकिन कि the power of state breaks down, ठीक है। अब यहां पे समझना, for such a situation अब, अब ऐसी सिचुएशन ऐसा ही नहीं कि कभी भी डेवलप हो जाती है कि आप बस राजा के सिंहासन पे जाके हिला दोगे और बोल दोगे कि हमने तो बहुत बड़ा रेबेलियन करा था, वो नहीं। For such a situation to develop people have to organise. ऐसी बहुत बड़े लेवल पे अगर आपको किसी सिचुएशन को डेवलप करना है तो आपको लोगों को ऑर्गेनाइज करवाना होगा, ठीक है, आपको लोगों के बीच में कम्युनिकेशन डेवलप करवाना होगा। Communicate, take initiative and display the confidence to turn the situation around, ठीक है, आपको वो, आ, साहस दिखाना होगा, वो आत्मविश्वास दिखाना होगा कि आप चीजों को बदल सकते हैं, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को यहां से हटा के कहीं और फेंक सकते हो, उठा के समुद्र में डाल सकते हो। तो ऐसा लोगों के अंदर उस समय पे कॉन्फिडेंस था। आ, ये जो शब्द लिखे ना यहाँ पे, they have to organise, communicate, ये सारी चीजें, तो शायद यहाँ पे थोड़ा सा मैं एग्री नहीं होऊंगा बुक के साथ में, क्योंकि, अ, कम्युनिकेशन और इन सारी चीजों की कमी रह गई जिसके कारण हम उसको पूरी तरह से टर्न अराउंड नहीं कर सके। लेकिन फिर भी, फिर भी एक बड़ी सिचुएशन डेवलप करने के लिए you are required to have all these things, ठीक है। And we were at a position that we, we can claim to have this stand, ठीक है, हमारा ये स्टैंड बन चुका था, ठीक है। अब देखो क्या है, such a situation developed in the northern part of India in 1857, और खास करके नदर्न पार्ट की बोली गई ये बात। देखो नदर्न पार्ट की क्यों बोली गई है, तो जो 1857 का रिवॉल्ट है, तो देखो यहाँ पे मेरठ, दिल्ली, बरेली, लखनऊ, बनारस, पटना, अराह, ग्वालियर, झांसी, अ, बैरकपुर, उसके बाद में सतारा तक, तो ये पूरे एरिया में क्या है, एक तरह से, अ, जो, अ, पूरे एरिया में रेबेलियन की जो फोर्सेज है वो बहुत स्ट्रांग खड़ी हो रही थी, ठीक है। और ये अगर बेहतर तरह से ऑर्गेनाइज रहती, सारी आपस में कनेक्टेड रहती, तो शायद आजादी तभी मिल जाती। ब्रिटिश इतने इतने भी मजबूत नहीं थे, वो चालाक जरूर थे। देखो लोमड़ी और शेर में डिफरेंस समझते हो ना आप, बस वही वाली खेल था। तो शेर हमारा कमजोर था, लोमड़ी चालाक थी, शरीर से तो वो कमजोर थी, दिखी रही थी, बस वो चालाक थी तो वो खेल गई वहां पे। तो यही हुआ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और, अ, हमारे, अ, रेबल्स के साथ में, ठीक है। तो ये सिचुएशन डेवलप होती है कहां, नदर्न पार्ट में, कब, 1857 में, ठीक है। The English East India Company faced massive rebellion that started in May 1857। मई 1857 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक मैसिव रेबेलियन को फेस किया कि उनके अगेंस्ट में एक बहुत बड़ा विद्रोह, एक बहुत बड़ा रिवॉल्ट खड़ा हुआ। सवाल आपके मन में क्यों, और ये मई 1857 में ही क्यों? देखो इसके पीछे, पीछे जो ट्रिगरिंग फैक्टर है वो हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, फ्रॉम मेरठ, ठीक है। तो, अ, ट्रिगरिंग फैक्टर जो रहा सिपॉइज रहे, तो वो तो हम पढ़ेंगे ही। और क्यों, तो क्यों पूछने से पहले आपको थोड़ा सा, मतलब मेरे बारे में थोड़ा तो सोचना होता है कि अभी हमने पी-, पीछे पढ़ के आए हैं पूरा, तो वो तो ध्यान है ना आपको कि क्यों, अ, एक रिवॉल्ट के लिए, अ, एक फर्टाइल ग्राउंड जो तैयार हो गया था और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो एक मैसिव रेबेलियन फेस किया, तो उसके पीछे क्या कारण रहे हैं? तो फार्मर्स परेशान, ठीक है, सिपाहीज परेशान, जमींदार परेशान, नवाब्स परेशान, अ, रिलीजियस सेंटिमेंट्स के साथ हर्ट कर रहे थे, रिफॉर्म लाने के नाम पे वो क्या कर रहे थे, लोगों के रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट कर रहे थे। तो ये सारी चीजों ने फर्टाइल ग्राउंड तो बना ही दिया था। तो इन्हीं कारण से क्या होता है, the English East India Company faced a massive rebellion that started in May 1857। आया ना समझ में? अब देखो यहाँ पे क्या है, Sepoys mutinied in several places beginning from Meerut, ठीक है। तो सिपाही जो है तो अलग-अलग जगह पे क्या गदर मचाते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम मेरठ, तो मेरठ से स्टार्ट होता है, मेरठ से स्टार्ट होता है, and, uh, and this rebellion ठीक है, यहाँ पे जब जो बागी सिपाही थे तो बागी सिपाहियों ने जब क्या किया, पलट के जवाब देना चालू किया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, तो इस पूरे इवेंट को 1857 के रिवॉल्ट को क्या कंसीडर किया जाता है, it is considered as the biggest arm resistance to colonialism all over the world in the nineteen century. तो नाइनटीन सेंचुरी में जो कॉलोनियलिज्म है, जिस तरह से कॉलोनी बना बना के बैठे थे ना, इंडिया पे ब्रिटिश आ गए थे, ठीक है, और दूसरी दूसरी जगह जैसे वियतनाम देखोगे आप तो वियतनाम वगैरह पे फ्रेंच चले गए, तो जो अलग अलग जगह कॉलोनी बना के बैठे थे इस तरह से, तो ये कॉलोनियल रूल को सबसे बड़ा आर्म्ड रेबेलियन देखा गया पूरी नाइनटीन सेंचुरी में, मतलब 1801 से 1899, 1801 से 1899 तक किसी ने भी इतना बड़ा आर्म्ड रेजिस्टेंस कॉलोनियल गवर्नमेंट के अगेंस्ट में खड़ा नहीं किया था जितना बड़ा हमारे लोगों ने किया था। ठीक है, तो वो सारा सब कुछ हमने पढ़ा किसमें, वो सारा सब कुछ पढ़ा इस टॉपिक में, mutiny becomes a popular rebellion. I hope आपको चीजें समझ में आई हैं, आप रिलेट कर पाए हो कि कैसे जो हम यहां तक कहानी लेके आए थे 1857 के रिवॉल्ट की, ठीक है, तो 1857 के रिवॉल्ट में क्या होने वाला है आगे समझ में। आप दूसरी लेयर में जैसे जो आप बोल रहे हो कि the sepoy mutiny several places beginning from Meerut, तो ये मेरठ से किस तरह से लोगों ने रिबेल किया सबसे पहले, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। I hope चीजें यहां तक क्लियर है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्रॉम मेरठ टू दिल्ली। क्या चीज है ये? पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह से एक सिपाही म्यूटिनी जो है, ठीक है, एक छोटे लेवल पे जो गदर मचती है वो कैसे एक बड़े रेबेलियन का रूप ले लेती है, एक बड़े विद्रोह का रूप ले लेती है। ठीक है, वहां तक हमने आपको चीजें क्लियर करी थी। अभी अब हमें देखना है कि ये जो पूरा रिवॉल्ट बनता है 1857 का, तो ये पूरा रिवॉल्ट मेरठ से दिल्ली तक जाता है। मेरठ से दिल्ली तक कैसे जाता है, वही सारी चीजें हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। और जो इंटरमीडिएट कॉज थे, इंटरमीडिएट कॉज मतलब कि हाँ कहां से ट्रिगर हुई है। जैसे आपको पता है कि आपकी और आपके दोस्त की क्या है, नहीं दोस्त की नहीं, ठीक है, तो आपकी और आपके दुश्मन की क्या है, लड़ाई है आप दोनों के बीच में। तो वो लड़ाई तो बहुत पीछे से बहुत सारे फैक्टर्स के कारण है, लेकिन ट्रिगरिंग फैक्टर कब हो जाएगा, जब आमने सामने आप एक दूसरे से लड़ लेते हो। तो उस तरह से जो आमना सामना होता है, जहां से ट्रिगर होता है कि हाँ रिवॉल्ट स्टार्ट हुआ है, वो पॉइंट क्या था, वो पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगा। और सारी चीजें तरह तरह की जो है इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। एंड here we begin, ठीक है। तो on 29 March 1857 Mangal Pandey was hanged to death. ठीक, अभी एक ओपन स्टेटमेंट दे दिया कि मंगल पांडे कोई थे, उन्हें 29 मार्च को क्या कर दिया, फांसी दे दी गई है। अब सवाल आपके मन में, क्यों, क्या हुआ, किस लिए फांसी दे दी, तो वो सारी कहानी समझाता हूं मैं। देखिए क्या होता है, तो मंगल पांडे He is considered one of the first nationalist, ठीक है। तो शुरुआती दौर में जैसे जिन्होंने विद्रोह किया तो वो मंगल पांडे को उस चीज का क्रेडिट दिया जाता है। एक मूवी भी है आमिर खान की मंगल पांडे के ऊपर, उसे देखिएगा, ठीक है। अब इन्होंने ऐसा क्या किया कि इन्हें फांसी दी गई, तो वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। Why he was hanged to death for attacking his officer in Barrackpore. Barrackpore Bengal में, ठीक है, कलकत्ता के पास में क्या होता है कि बैरकपुर में ये सिपाही थे, एक रेजिमेंट में सोल्जर थे, 34 इन्फेंट्री ऐसा कुछ था, तो वहां पे ये सोल्जर थे। अब क्या है, सोल्जर होने के साथ साथ में इन्होंने क्या किया, अपने ही ऑफिसर को, अपने ही यूरोपियन ऑफिसर को मार दिया इन्होंने, ठीक है। अब आप बोलोगे मारा तो बहुत अच्छा काम किया, लेकिन कारण बता दो क्यों मारा, वो भी समझाता हूं मैं, ठीक है। तो इन्होंने क्यों मारा, उसके पीछे कार्ट्रेजेस थे, मतलब जो पूरी चीजें हुई है उसके पीछे कार्ट्रेजेस जिम्मेदार थे। पहले क्या था, पहले जो गन यूज की जाती थी सोल्जर्स के द्वारा वो गन अलग थी। उसके बाद में क्या होता है, फिर जो नई गन आई, ठीक है, न्यू एनफील्ड गन्स जो आई थी, तो जो एनफील्ड गन्स आई थी, ठीक है, तो वो एनफील्ड गन्स में क्या होता था कि जो कार्ट्रिजेस यूज की जाती थी, अब इसके ऊपर जो कवर है ना, तो इस कवर को छीलना पड़ता था, ठीक है, मुंह से आपको निकाल के फेंकना पड़ता था, you are required to tear off this cover. अब ये कार्ट्रिज के ऊपर जो, मतलब कारतूस कहते हैं इसे, कार्ट्रिज को, ठीक है, जो बुलेट रहने वाली है, तो जो बुलेट के ऊपर का जो कवर रहता था उसे आपको मुंह से छील के बाहर निकालना होगा और फिर क्या लगेगी उसके अंदर बुलेट लगने वाली है, ठीक है। तो इस तरह की जो गन आई थी नई गन, अब वो नई गन में प्रॉब्लम क्या थी ये समझिए। तो ऐसी रूमर्स फैल गई, ऐसी अफवाहें फैल गई क्या कि ये जो कार्ट्रिजेस हैं तो इसको ग्रीस, मतलब इसको थोड़ा सा निकालते समय जब आप आसानी से निकाल पाओ तो ग्रीसिंग जो की गई है वो ग्रीसिंग की गई है या तो बीफ के द्वारा या पिग फैट के द्वारा, ठीक है। तो आप देखो हिंदू और मुस्लिम दोनों के सेंटिमेंट्स हर्ट हुए। बीफ मतलब क्या हो गया, एक तरह से आप काउ, गाय जो होती है तो गाय के फैट से बनाई गई है, उसके अंदर ग्रीसिंग जो की गई है, ऐसा कहा गया। दूसरा पिग फैट, तो पिग फैट में जो इस्लामिक फॉलोअर्स थे, इस्लामिक सोल्जर्स जो थे, ठीक है, जो मुस्लिम्स थे, तो वो इस चीज को क्या सही नहीं मानते थे। तो ये सारी समस्याएं होने लगी, ठीक है। जब ऐसी रूमर्स फैली, अफवाहें फैली कि जो नई कार्ट्रिजेस आई है उसके अंदर जो ग्रीसिंग की गई है या तो वो गाय के फैट से बनाई गई है या फिर वो किससे बनाई गई है, पिग फैट से बनाई गई है। तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते सोल्जर्स जो थे, तो सोल्जर्स क्या है, बड़ा डिसकंटेंटेड फील कर रहे थे। सिपाही को ऐसा लग रहा था कि ये तो हमारे रिलीजियस सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट है और रिलीजन को खत्म कर देंगे। तो मंगल पांडे ने क्या बोल दिया, साफ मना कर दिया, इंकार कर दिया कि मैं इन कार्टेजेस को यूज नहीं करने वाला हूं, ठीक है। और फिर जब जोर जबरदस्ती तो उन्होंने बोला कि ऐसी नौकरी से तो ना ही हो तो अच्छी है, और उन्होंने क्या कहा, क्या किया कि अपने एक ऑफिसर को ही मार दिया बैरकपुर में। अब फॉलोड बाय दिस, देखो उन्हें तो क्या कर दी, सजा दे दी, फांसी की सजा दे दी, ठीक है। फॉलोड बाय दिस उनके कुछ दोस्तों को भी क्या कर दिया गया, उनकी जो पूरी आर्मी थी, इन्फेंट्री थी, उसको डिसबैंड कर दिया, बोलते कि नहीं इन्हें निकाल दो सबको नौकरी पे से, ठीक है। अब क्या हुआ, ये ट्रिगरिंग फैक्टर हो गया मंगल पांडे को जब फांसी दी गई। उसके बाद में क्या होता है, sepoys of the regiment at Meerut, ठीक है। तो अब देखो ये चीज भी समझना, क्या होता है कि एक जगह कुछ गलत हुआ तो उसे देखकर दूसरे लोग जो थे तो उन्होंने बोल दिया कि अब आज इनके साथ गलत हुआ, कल हमारे साथ भी हो सकता है, आज मंगल पांडे को फांसी पे लगाया, कल हमें भी लगा सकते हैं। तो उसके चलते क्या होता है, sepoys of the regiment at Meerut refuse to do the army drill using new cartridges. तो अब क्या है कि ये जो नई कार्ट्रिजेस बन के आई थी, ठीक है, जिनके साथ में सो कॉल्ड रूमर्स फैल रही थी कि इन कार्ट्रिजेस में क्या लगाया गया है, काउ और पिग फैट लगाया गया है, तो सारे सोल्जर जितने भी थे मेरठ रेजिमेंट के, उन्होंने मना बोल दिया कि हम इन नई कार्ट्रिजेस को यूज नहीं करेंगे। कारण मैंने बता दिया आपको अभी वाई, क्योंकि वो रूमर्स जो फैल रही थी कि ये हमारे रिलीजियस सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट में है, ठीक है, suspected that cartridges were being coated with fat of cows and pigs, ठीक, इस कारण से सारे सिपाही जो थे मेरठ रेजिमेंट के, उनने भी मना बोल दिया। अब क्या होता है, तो देखो मेरठ रेजिमेंट के सिपाही जब मना बोल देते हैं तो 85 सिपाही were dismissed from service and sentenced to 10 years in jail for disobeying their officers. अब देखो ये जो इशू है ये खत्म नहीं हुआ था, ठीक है, मंगल पांडे का इंसिडेंस हुआ, उसके बाद में जैसे सिपाही ने फिर मना कर दिया, ठीक है, they refuse to do army drill using these cartridges, तो ये इशू अभी खत्म नहीं हुआ था। ब्रिटिशर्स ने सोचा, ब्रिटिश ऑफिसर्स ने सोचा कि सजा तो देना पड़ेगी, नहीं तो हर अगले दिन क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं किसी रेजिमेंट में बोल देंगे कि हम नई कार्ट्रिजेस यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अब समझना इस चीज को, क्या होता है कि इन्होंने यहां पे गलती कर दी कॉलोनियल ऑफिसर्स ने, क्या गलती कर दी कि उन्होंने 85 सिपाहियों को सजा सुना दी कि 10 साल तक अब तुम क्या रहोगे, जेल में रहोगे, ठीक है। तो 10 साल तक उनको जेल में रहने की सजा सुना दी, उनको आर्मी से डिसमिस कर दिया, और कोई जुर्म नहीं किया, उन्होंने सिर्फ मना कर दिया था कि हम ये कार्ट्रिजेस का यूज नहीं करेंगे। अब आप बोलोगे बड़ा बुरा हुआ, ठीक है, टॉपिक खत्म हो गया यहाँ पे। आप ऐसा अगर सोच रहे हो कि जेल में डाल दिया तो टॉपिक खत्म हो गया, नहीं, जेल में डाल देने से टॉपिक खत्म नहीं हुआ अभी, ठीक है। अब अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सिपाही जो रिवॉल्ट कर रहे थे बस उन्हें अंदर डाल दिया, चीजें खत्म, ऐसा नहीं है। तो ये 85 सिपाही अंदर गए, बाकी जो बाहर रेजिमेंट में दूसरे सिपाही उन्हें ऐसा लग रहा था कि हमारे साथियों के साथ आज हो रहा है, कल हमारे साथ हो सकता है, तो वो गुस्सा अंदर ही अंदर क्या होता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था। अब आगे अल्टीमेटली होता क्या है, तो on tenth May the soldiers march to the jail in Meerut and release the imprisoned sepoys. तो इन सिपाहीज को जिनको जेल में डाला गया था, तो अब क्या होता है कि टेंथ मार्च 1857 के दिन जो बाहर सोल्जर्स थे, सारे सोल्जर्स इकट्ठा होते हैं और इकट्ठा होने के बाद में जेल में जाते हैं, जहां पे जिन, जिस जेल में बाकी सिपाहीज को कैप्चर करके रखा था, और वो जेल का ताला तोड़ देते हैं, वहां पे ऑफिसर्स को मार देते हैं, ठीक है, और सारे सिपाहीज को बाहर निकाल लेते हैं। और इस तरह से ये एकदम इंटरमीडिएट कॉज है रिवॉल्ट का कि हाँ यहां से शंखनाद कर दिया, बस अब क्या करना है हमें, ब्रिटिश गवर्नमेंट को इंडिया से उखाड़ना है और अलग फेंकना है देश से बाहर, ठीक है। तो ये इंसिडेंट ट्रिगरिंग फैक्टर रहा। They captured guns and ammunitions, set fire to the buildings and properties of the British, declared war on Firangis, ठीक है। फिरंगी शब्द किसके लिए यूज किया जाता है, ब्रिटिशर्स के लिए। तो इस तरह से क्या होता है, ये पूरी एक्टिविटी सब्सिक्वेंटली आगे होती है कि जो हथियार थे वो सारे हथियारों पे हमला कर दिया उन्होंने, हथियार अपने कब्जे में ले लिया, आग लगा दी बिल्डिंग में, और जो ब्रिटिश प्रॉपर्टी थी, ब्रिटिशर्स के ऊपर हमला करना चालू कर दिया। अब ब्रिटिशर्स भागे इधर उधर, भैया बहुत मारेंगे, अब यहां से भागने में ही क्या है, भलाई है, ठीक है। The soldiers were determined to bring an end to the British rule. मैंने जैसे बताया कि अब ये जो रिवॉल्ट हुआ है तो रिवॉल्ट के पीछे देखो ऐसा थोड़ी ना है कि बस शिक्षा हुई मार लो मार लो पीट लो ब्रिटिशर्स को बस खत्म कर दो, ये नहीं। उन्होंने सोल्जर्स ने एक विजन देखा, उन्होंने क्या बोल दिया कि अभी तक सहन करते आए हैं, अब सहन नहीं करेंगे, ठीक है। And they decided, they were determined to bring an end to the British rule. British rule खत्म करना है, बस बात खत्म। अब देखो, लेकिन एक सवाल उनके मन में फिर आया, आप ब्रिटिश रूल खत्म कर दोगे लेकिन फिर कंट्री का हेड कौन होगा? तो उन्होंने सोल्जर्स के सामने सीधा सा एक जवाब था, जो पहले जैसा चल रहा था ब्रिटिशर्स के आने से पहले वैसी चीजें चलेगी, ठीक है। तो but who would rule the land instead, तो सवाल ये आया कि ब्रिटिश रूल को हटा तो दोगे आप, लेकिन ब्रिटिश रूल के हटने के बाद में अब फिर रूल कौन करेगा? तो एक ही नाम सामने आया, ठीक है, the Mughal emperor Bahadur Shah Zafar. अब आप सोचोगे क्यों, कोई दूसरा भी कर सकता था, सिपाहीज में से कोई एक लीडर कर लेता, लेकिन इसमें पूरा सीक्वेंस समझो, चीजों के पीछे का लॉजिक समझो। बहादुर शाह जफर जो थे तो लास्ट मुगल एम्परर थे। अब क्या होता है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के पहले कौन रूल कर रहा था? मुगल्स रूल कर रहे थे, और ये मुगल्स के ही डिसेंडेंट हैं। मतलब हम अगर जैसे देखें तो औरंगजेब वगैरह के बाद में उनके ही डिसेंडेंट आते चले गए ना, और बहुत सारी पीढ़ियां निकल गई, लेकिन उन्हीं की लीनिएज चले आ रही थी। तो लोगों ने यही देखा कि ब्रिटिश रूल जाएगा तो जो हमारा पहले जैसे सिस्टम था उसे रिस्टोर करेंगे हम, ठीक है। तो लोगों के मन में एक ही सवाल था सीधा कि बहादुर शाह जफर को हम क्या करेंगे, राजा बनाएंगे। तो अब ये जो आपकी टॉपिक है ना, इस टॉपिक को समझो, फ्रॉम मेरठ टू दिल्ली। तो बहादुर शाह जफर कहां थे? दिल्ली में थे। तो अब मेरठ टू दिल्ली में क्या होने वाला है, यही चीज होने वाली है कि अब ये मेरठ में जो सोल्जर्स जिन्होंने रिवॉल्ट किया है, ठीक है, अब वो दिल्ली जाएंगे सीधे। तो ये रातों रात सारे सोल्जर्स दिल्ली पहुंचते हैं, ठीक है। तो sepoys of Meerut reach Delhi, tenth May 1857 Meerut पहुंच जाते हैं ये, ठीक है। And rebellion in Delhi regiments. अब जब इनकी खबर मिली कि हाँ मेरठ से सिपाहीज आ रहे हैं दिल्ली की ओर, तो जो दिल्ली रेजिमेंट था, ब्रिटिश आर्मी का जो दिल्ली रेजिमेंट था, वहां पे भी रिवॉल्ट हो गया, तो वहां भी रेबेलियन देखने को मिला। तो अब क्या हो रहा है कि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया कि एक सेंटर नहीं रहा है 1857 का रिवॉल्ट का, देश में अलग अलग जगह अलग अलग तरह से लोगों ने रिवॉल्ट किया है। तो मेरठ हो गया, बैरकपुर हो गया, फिर अब यहाँ पे दिल्ली में भी पहुंच गए, तो दिल्ली में भी वहां की जो रेजिमेंट थी उसने रिबेल कर दिया। तो इस तरह से रेबेलियन जो है वो स्प्रेड होते जा रहा था आग की तरह, फॉरेस्ट फायर की तरह, ठीक है। तो soldiers gathered around the walls of Red Fort. अब जब सब ब्रिटिश ऑफिशियल्स को मार पीट के सोल्जर्स फ्री हो गए, तो वो सारे सोल्जर्स कहां इकट्ठे होते हैं? वो सारे सोल्जर्स इकट्ठे होते हैं नियर दी रेड फोर्ट। तो रेड फोर्ट को घेर लिया। अब रेड फोर्ट को क्यों घेर लिया? रेड फोर्ट, रेड फोर्ट में अभी कोई ब्रिटिश नहीं रह रहा था, रेड फोर्ट में रहते थे बहादुर शाह जफर। तो वो बहादुर शाह जफर के पास पहुंच गए, ठीक है। क्यों बहादुर शाह जफर के पास इसलिए पहुंचे क्योंकि वो बहादुर शाह जफर को प्रोक्लेम करना चाहते थे कि आज से आप हमारे लीडर हो, ठीक है, आप लीड करो, हम लड़ाई लड़ेंगे, ठीक है, आप लीड करो, हम लड़ाई लड़ेंगे और इस तरह से हम क्या करेंगे, ब्रिटिश रूल खत्म करेंगे। देखो शुरुआत में तो बहादुर शाह जफर ने सोचा कि ये तो आ गए आज लड़ने, ठीक है, कल को अगर ब्रिटिश भारी पड़ गए तो ये तो सब भाग जाएंगे, ब्रिटिश गर्दन मेरी पकड़ेंगे, ठीक है। तो शुरुआत में Bahadur Shah Zafar was not willing to participate in the revolt of 1857, या फिर he was not willing to lead the revolt of 1857। Bahadur Shah Zafar starting में नहीं चाहते थे कि वो लीड करे। कारण, कारण मैं समझाता हूं, उनको ये डर था कि जो कॉलोनियल पावर है बहुत माइटी है, ठीक है, बहुत बड़ी है, बहुत मजबूत है, क्या हम हरा पाएंगे नहीं हरा पाएंगे, तो एक थोड़ा सा डाउट था उनके मन में। लेकिन फिर क्या होता है, सोल्जर्स ने उन्हें बहुत मनाया कि नहीं नहीं आप, आप हाँ कर दो बस, बाकी तो ब्रिटिश रूल को हम खत्म कर देंगे। तो इस तरह से जब बहादुर शाह जफर ने देखा कि नहीं यार बच्चे एंथुसियास्टिक दिख रहे हैं कि हाँ अभी हराएंगे, ब्रिटिश रूल को खत्म कर देंगे, ठीक है। और बहादुर शाह जफर ने यह भी सोचा कि मौका है आज कर लेता हूं, ठीक है, एक ट्रायल ले लेता हूं, क्यों नहीं तो वैसे भी मेरी डेथ के बाद में तो सब कुछ खत्म होना है ब्रिटिश रूल में, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था क्या कि बोल दिया था बहादुर शाह जफर की फैमिली को रेड फोर्ट से हटा दिया जाएगा, उनके बाद जो उनके बेटे आएंगे तो वो किंग नहीं कहलाएंगे, वो प्रिंस कहलाएंगे। तो इस तरह से बहादुर शाह जफर को भी दिखा कि ये लास्ट अटेम्प्ट है, बस लास्ट अटेम्प्ट है, इसमें फुल एंड फाइनल करना है हमें। तो उस तरह से क्या होता है, सारी चीजें, सारी चीजों को कैलकुलेट करने के बाद में बहादुर शाह जफर भी आखिरकार मैदान में उतर ही गए, ठीक। He wrote letters to all the chieftains and rulers of the country, ठीक है। अब लेटर क्या लिखा उन्होंने, तो कोई लव लेटर नहीं पहुंचाया था यहाँ पे, ठीक है। बहादुर शाह जफर ने क्या लेटर पहुंचाया, उन्होंने लेटर पहुंचाया सारे जो अलग अलग चीफिशियंस थे, चीफिशियंस मतलब अलग अलग छोटे छोटे सामंत रूलर वगैरह जो थे, तो क्या लेटर पहुंचाया उन्हें, to fight against the British, Britishers से लड़ने के लिए उन्हें न्योता दिया एक तरह से। ब्रिटिशर्स से लड़ने के लिए उन्हें क्या किया, उन्हें अपील किया उन्होंने कि सारे जो लोकल चीफिशियंस है, लोकल जमींदार से या फिर जो लोकल रूलर्स है, वो इस जंग में क्या करें, हमारा साथ दे। देखो क्या इसके पीछे कारण भी समझना, स्ट्रेंथ लाइज इन यूनिटी, सारे लोग यूनाइटेड रहेंगे तो पॉसिबिलिटी ज्यादा है कि हम एक अच्छा बाउंस बैक कर सकते हैं, ठीक है, एक अच्छी तरह से क्या कर सकते हैं, ब्रिटिश रूल को खत्म कर सकते हैं। फिर दूसरी चीज क्या है कि बहादुर शाह जफर का नाम ही काफी था। देखो बहादुर शाह जफर ना तो खुद बहुत अच्छे वॉरियर थे ऐसे कि वो बाहुबली की तरह अकेले ही सबको मार देंगे, ऐसा भी कुछ नहीं था, ठीक है, ना बहादुर शाह जफर के पास में इतने रिसोर्सेज थे, लेकिन एक जो नाम होता है ना, नाम होता है किस सेंस में कि यार ये हमारी कंट्री के रूलर हैं, ठीक है, मुगल डायनेस्टी की इनके पास लीनिएज है, ये कंट्री का अगर देखा जाए तो क्या है, प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो पूरा जो एम्पायर था वो इन्हीं के अंडर में था पहले, तो उस तरह से क्या है लोग मोटिवेटेड फील करते थे। तो the single step taken by Bahadur Shah has great implications. ये बहादुर शाह के द्वारा लिया गया एक छोटा सा स्टेप भी क्या है, जो लेटर लिख के दूसरे चीफिशियंस को बुलाया ना, तो उसके बहुत बड़े इंप्लीकेशंस है। अब आप सोच रहे होंगे एक्सप्लेन वाई, तो जो मैंने आपको बताया कि चाहे रिसोर्सेज ना हो चाहे कुछ भी ना हो, लेकिन वो जितने भी लोकल चीफिशियंस हैं वो तो अब पहले वो अब किसके अंडर में थे, पहले सारे के सारे लोकल चीफिशियंस जैसे हमने देखा है तो अलग अलग बंगाल के नवाब और हैदराबाद के और उसके बाद में जो अलग अलग जगह थी, तो अवध के नवाब, ठीक है। तो इन सारे लोगों ने क्या करा, अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करी। आपने सेवंथ में भी पढ़ के आए हो, ठीक है। आप जब इन लोगों ने सारी अपनी अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करी तो किससे इंडिपेंडेंस ली थी? आ, मुगल रूलर से इंडिपेंडेंस ली थी। तो अल्टीमेटली क्या है कि आप थोड़ा सा पीछे जाओगे हिस्ट्री में तो आपको समझ में आएगा कि सारे लोकल रूलर्स कभी ना कभी मुगल रूलर के अंडर में थे, ठीक है। लोकल चीफिशियंस मुगल रूल के अंडर में थे। तो उस सेंस में क्या है कि मुगल रूल का सभी लोगों को एक बार फिर से बुलाना, तो एक ये बहुत बड़ा इंप्लीकेशन दिखाता है कि हाँ कुछ बड़ा होने वाला है, ठीक है। लोगों को एक कॉन्फिडेंस, एक सेंस ऑफ क्या आया, एक सेंस ऑफ मोटिवेशन आ गया कि नहीं नहीं बस अब चेंज ला सकते हैं हम, ठीक है। तो ब्रिटिश एक्सपेक्टेशंस, अब ये जो कार्टेज वाले छोटा सा इशू था, ब्रिटिशर्स ने क्या करा, उन सोल्जर्स को 10 साल की सजा सुना दी, मंगल पांडे को जैसे फांसी की सजा दे दी। तो ये कार्टेज वाला इशू ब्रिटिश ऑफिशियल्स को ऐसा लगा कि it would die die down, ठीक है, तो छोटा सा इशू है, खत्म हो जाएगा ऐसे ही। लेकिन अल्टीमेटली वो होता नहीं है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि आपने देखा लोगों के अंदर जो गुस्सा भरा हुआ था ना, उस गुस्से को चिंगारी देने का, जो बारूद था पूरा का पूरा गुस्सा, उसे चिंगारी देने का काम इस इशू ने कर दिया, ठीक है। तो ब्रिटिश नेवर एक्सपेक्टेड कि इतना बड़े, इतने बड़े स्केल पे एक छोटे से म्यूटिनी से एक इतना बड़ा रेवेलियन खड़ा हो सकता है, ठीक है। एंड बहादुर शाह इन्वॉल्वमेंट, और उसके बाद में क्या होता है, ब्रिटिश ने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि इतना बड़ा एक कुछ हो जाएगा। और साथ ही साथ में क्या है कि बहादुर शाह ने जब इन्वॉल्व हो गए अपने आप को, तो बहादुर शाह के इन्वॉल्वमेंट के कारण मैं बताया ना कि बड़ा नाम बन गया एक, ठीक है, बड़ा नाम बन गया। मान लीजिए जैसे सचिन तेंदुलकर रिटायर हो चुके हैं, लेकिन आज वो इंडियन क्रिकेट टीम के कोच बन जाते हैं, तो एक बड़ा नाम ऐड हो गया। एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं। तो उसी तरह से यहाँ पे क्या होता है कि बहादुर शाह जफर जो है, तो उनके इन्वॉल्वमेंट से और चीजें बदल गई बहुत ज्यादा, ठीक है। फिर अब उसके बाद में क्या है, जब ये सारी स्थिति डेवलप हो रही थी तो उसके चलते क्या है, courage and hope, courage, hope and confidence of the people went up, ठीक है, शूट अप देखने को मिला है कि लोगों के अंदर बहुत आशाएं जाग गई, लोगों के अंदर बहुत हिम्मत आ गई कि नहीं नहीं अब हम बदलाव ला सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया कि कैसे जो रिवॉल्ट है तो वो रिवॉल्ट मेरठ से दिल्ली तक पहुंचा, ठीक है, फाइन। यहां तक हमने सारी चीजें पढ़ी हैं। अब हम आगे क्या देखेंगे कि रिबेलियन किस तरह से फैलता है, लोग कौन-कौन पार्टिसिपेट करते हैं, तो अब वो पूरा पार्ट है लड़ाई भिड़ाई वाला, ठीक है। तो वो सारा सब कुछ हम क्या करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी को किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी रेबेलियन स्प्रेड्स। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि जो पूरा बैकग्राउंड रेडी हो गया है रेबेलियन के लिए, सोल्जर्स जो है, सिपाही जो है, तो मेरठ से दिल्ली तक पहुंच गए हैं, ठीक है। और जो ट्रिगरिंग फैक्टर रहा है वो मेरठ में जो सिपाही ने आ, मना कर दिया था कि हम ये कार्टेजेस यूज नहीं करेंगे, वहां से स्टार्ट होती है चीजें। बहादुर शाह जफर के इन्वॉल्वमेंट के बाद में, ये सारा सब कुछ पिछले वीडियो में पढ़ा था, बहादुर शाह जफर के इन्वॉल्वमेंट के बाद में एक ब्रॉड स्ट्रेचर मिल गया किस चीज को, रिवॉल्ट ऑफ 1857 को। अब ये जो खबर रहती है कि हाँ टेंथ मई पे क्या होता है कि दिल्ली की रेजिमेंट जो थी तो वहां पे भी उन्होंने भी क्या कर दिया है, रिबेल कर दिया। ये खबर धीरे धीरे जैसे फैलने लगती है तो फॉरेस्ट फायर की तरह ये खबर फैलती है और एक हफ्ते के अंदर अंदर फिर क्या देखने को मिलता है, अलग अलग सेंटर्स पे रेबेलियन देखने को मिला। अलग अलग सेंटर्स पे लोकल रूलर्स, चीफिशियंस, इन लोगों ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में आवाज उठाना चालू कर दिए। ठीक है, तो अब क्योंकि ये सेंट्रलाइज्ड ऐसा हो रहा है, देखो कि जो हमारी कंट्री का जो पीक है, peak in the sense Delhi जैसे, तो दिल्ली में जब कंट्रोल हो गया तो फिर सब जगह लोगों को क्या लगा, सारे जगह जो छोटे छोटे दूसरे चीफिशियंस थे कि बस अब हमारा जो सेंटर है, ठीक है, जो हमारी कंट्री को, जैसे मुगल, मैंने आपको बताया कि Mughal rulers were the last so called rulers of our country, ठीक है, तो जिन्हें मतलब ऐसा देखा जाता था कि हाँ कि ब्रिटिश के आने से पहले वही तो थे हमारे कंट्री के जो भी थे, ठीक है, तो उस सेंस में जब उन्हें पावर में देखा तो लोकल चीफिशियंस ने भी अब आवाज उठाना स्टार्ट कर दी। ठीक है, अब देखिए क्या है, तो British were rooted from Delhi, ठीक है, तो उन्हें उखाड़ के फेंक दिया वहां से। Spread of news spurts in of mutinies began, ठीक है, तो ये जब खबर फैली तो फिर चुटपुट चुटपुट अलग अलग जगह क्या होने लगी, म्यूटिनी देखने को मिल गई। चुटपुट चुटपुट अलग अलग जगह लोगों ने रिवॉल्ट करना स्टार्ट कर दिया। ठीक, अब ये जैसे नोडल पॉइंट्स जो थे ना, नोडल पॉइंट्स मतलब क्या होता है, जैसे कि एग्जांपल देते हैं हम आपको कि लखनऊ हो गया, ठीक है, तो लखनऊ के अब आजू बाजू क्या रहेगा, लखनऊ के आजू बाजू जो छोटी छोटी रेजिमेंट्स थी वो सारे लोग देखने लगे किस तरफ, लखनऊ की तरफ देखने लगे कि बस अब लखनऊ में जो चीफिशियंस, जो लोकल रूलर्स हैं वो आवाज उठाए, हम उनके साथ तैयार हैं। तो ऐसा क्या होता है कि सारे नोडल पॉइंट्स पे सारी रेजिमेंट्स ने ज्वाइन कर लिया, ठीक है। अब इन रेजिमेंट्स को धीरे धीरे वहां के जो लोग थे, जो गांव में शहरों में रह रहे थे, उन लोगों ने ज्वाइन कर लिया। तो धीरे धीरे सब इंक्लूड होते जा रहे थे, किसमें सबका इंक्लूजन देखने को मिल रहा था नेशनलिस्ट, सॉरी ये रिवॉल्ट ऑफ 1857 में। तो इस तरह से रिवॉल्ट ऑफ 1857 को एक बड़ा ब्रॉड बेस मिलता चले जा रहा था, ठीक है। Everyone rallied around the local leaders, zamindars and chiefs who were prepared to establish their authority and fight the British, ठीक है। तो जो आम जनता थी तो वो इन लोगों के भरोसे बैठने लगी, लीडर्स, जमींदार्स, जो लोकल चीफ्स थे कि बस अब आप हुक्म दो, हुक्म मेरे आका वाली सिचुएशन हो गई कि आप बताइए क्या करना है, हम वो करेंगे। इस तरह की सिचुएशन डेवलप होने लगी, ठीक है। तो बहुत सारे सेंटर्स, नोडल पॉइंट्स निकल के आए, जैसे बरेली, लखनऊ, ठीक है, फिर अराह, अभी हम पढ़ेंगे इनके बारे में, ग्वालियर, झांसी, कानपुर। तो ये सारे क्या है, नोडल पॉइंट्स है। ये एक मेजर पॉइंट बन के आए कि यहां से लोगों ने रिवॉल्ट करना स्टार्ट किया था। तो अब जैसे कानपुर की कहानी देखो, नाना साहेब तो हमने बताया था कि अडॉप्टेड सन थे, तो इस कारण से इनकी इन्हें क्या पेंशन पे बिठा दिया था। और जो पेशवा बाजीराव थे, ठीक है, बाजीराव पेशवा टू जो थे, तो उनका क्या कर दिया, उनकी डेथ के बाद में इन्हें ऐसे ट्रीट किया जा रहा था, बस अब ये नवाब क्या बोलते हैं, पेशवा नहीं बन पाएंगे। तो नाना साहेब जो थे, नाना साहेब को बड़ा अंदर से डिसकंटेंटेड फील होता था, उन्होंने देखा कि ये मौका है, आवाज उठाई उन्होंने, ठीक है। He proclaimed himself as the Peshwa. उन्होंने बोल दिया कि अब ब्रिटिश नहीं बनाना चाह रहे थे पेशवा, मैं खुद पेशवा बनूंगा अपने दम पे, ठीक है। He declared that he was a governor under emperor Bahadur Shah Zafar. और उन्होंने ये बोल दिया कि आज से कानपुर क्या है, आजाद है, कानपुर किसके अंडर में है, ब्रिटिश के अंडर में नहीं है, कानपुर का पेशवा मैं हूं और मैं किसके अंडर में हूं, बहादुर शाह जफर। तो मतलब उन्होंने बहादुर शाह जफर की पैरामाउंसी को एक्सेप्ट कर लिया और अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। उनके वहां पे जो लोग थे उन लोगों ने सपोर्ट किया और इस तरह से क्या है, ब्रिटिश रूल जो है तो वो लखनऊ में, कानपुर में खत्म होता है। फिर इन लखनऊ, अब लखनऊ की कहानी समझो तो, ठीक है, ब्रिजिस कद्र, ठीक है, ब्रिजिस कद्र कौन थे, तो he was son of deposed Nawab Wajid Ali Shah. Wajid Ali Shah को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हटाया था, मैंने आपको चैप्टर टू में बताया था, ठीक है। वाजिद अली शाह को हटा दिया था, तो वाजिद अली शाह के हटने के बाद में उनकी जो वाइफ थी, वाइफ का नाम ध्यान रखना है, बेगम हजरत महल, ठीक है। तो बेगम हजरत महल ने क्या किया, जो अपने आजू बाजू लोकल सोल्जर्स वगैरह थे, सिपाही वगैरह थे, उनकी मदद लेके और अपने बेटे के थ्रू, ठीक है, ब्रिजेश कद्र के साथ में मिलके क्या किया, रिवॉल्ट कर दिया, ठीक। वहां पे जैसे कोई ब्रिटिश ऑफिशियल थे हेनरी, उनकी आ, कह सकते हैं उनका मर्डर कर दिया गया और उन्हें मार दिया गया। तो ये सारी चीजें हम देख रहे हैं। तो लोकल लेवल पे क्या है, धीरे धीरे अलग अलग नोडल पॉइंट से दिल्ली कैप्चर कर लेने के बाद में अलग अलग नोडल पॉइंट से इस तरह के रिवॉल्ट देखने को मिले। तो Birjis Qadr was proclaimed as new Nawab, इन्हें नवाब बना दिया गया, ठीक है। He too acknowledge the suzerainty of Bahadur Shah Zafar, और उन्होंने उन्होंने भी क्या बोला कि हाँ हम भी क्या हमारी लैंड टाइटल किसके अंडर में मान रहे हैं, हम किसके अंडर में नवाब बने हैं, बहादुर शाह जफर। क्योंकि मैंने आपको बताया था ना, बहादुर शाह जफर को एक बड़े नाम की तरह देखा गया था, ठीक है। तो ये ये पूरी फैमिली देखो, वाजिद अली शाह, उनके बेटे ब्रजेश कद्र, ये उनकी वाइफ बेगम हजरत महल, नाना साहेब कानपुर में जिन्होंने रिवॉल्ट किया, तो ये सारा सब कुछ क्लियर। अब देखो क्या है, फिर इसी तरह से और नोडल पॉइंट्स बने, तो झांसी, तो इन झांसी रानी लक्ष्मीबाई अलॉन्ग विद तात्या टोपे, तो तात्या टोपे ने झांसी में भी मदद करी, कानपुर में भी मदद करी, दोनों जगह मदद करी और दोनों जगह प्रयास क्या किया, एक बार कैप्चर कर लिया, दोनों जगह पूरी तरह से प्रयास किया कि हमें क्या करना है, ब्रिटिश अथॉरिटीज को यहां से हटाना है। तो they also join the rebel sepoy, rebel sepoy को ज्वाइन किया और उन्होंने पछाड़ दिया एक समय के लिए ब्रिटिश अथॉरिटीज को। फिर similarly in Mandla region of Madhya Pradesh, तो वैसे ही हम अधिकतर रानी लक्ष्मीबाई के नाम तक हिस्ट्री को रिलेट करते हैं, रिवॉल्ट ऑफ 1857 को रिलेट करते हैं, लेकिन जैसे आप, आप पढ़ रहे हो ना तो अब आपको समझ में आएगा कि नहीं यार और भी बहुत सारे लोग थे। तो नो डाउट रानी लक्ष्मीबाई ने जितने साहस के साथ में, ठीक है, सिंगल हैंडेडली चीजों को संभाला, वो वाकई में बहुत काबिल तारीफ था। और उन्हीं की तरह दूसरे और भी लीडर्स रहे, जैसे रानी अवंतीबाई लोधी, ठीक है, she was from Madhya Pradesh. Rani Avantibai Lodhi of Ramgarh has taken over administration of her state after defeating British. तो ब्रिटिश ने पहले क्या किया था, पहले इनकी टेरिटरी पे कब्जा कर लिया था, तो बाद में जब इन्हें मौका दिखा कि हाँ अब सभी लोग आवाज उठा रहे हैं तो मैं क्यों चुप बैठूं, तो रानी अवंतीबाई ने भी क्या किया, ब्रिटिश अथॉरिटीज को अपने अपनी टेरिटरी से बाहर भगा दिया था, ठीक है, रानी अवंतीबाई लोधी ऑफ रामगढ़। अब देखो क्या है, लगभग लगभग सभी जगह ऐसी सिचुएशन हो गई कि ब्रिटिश जो है तो उन्हें मुंह की खानी पड़ी, ठीक है, हार गए। अब हार गए तो हारने के पीछे कारण एक क्या रहा था, तो पोजीशन ऑफ ब्रिटिश रूल। तो ब्रिटिश रूल तो डिक्लाइन हो, लगभग लगभग डिक्लाइन हो गया, और इसी चीज ने लोगों को इंस्पायर किया कि रिवॉल्ट ज्वाइन करें। उन्होंने देखा कि अभी सही समय है, अभी हवा हमारे पक्ष में चल रही, ठीक है। तो जब उन्होंने देखा कि यार अभी सारी चीजें हमारे हमारे फेवर में है तो क्यों ना पार्टिसिपेट करके पूरी तरह से ब्रिटिश रूल को खत्म कर दिया जाए। तो लोगों ने पार्टिसिपेट किया और ब्रिटिश ऑफिशियल जो थे उन लोगों ने भी ये परसीव कर लिया कि बस भैया अब तो हार मानना पड़ेगी। क्यों? They were defeated in number of battles, end of rule. तो जी हाँ, एक समय पे लोगों को ऐसा लगा कि ब्रिटिश रूल खत्म, 1857 में आजादी मनाने की तैयारी करने लगे लोग, ठीक है। तो telegram sent by lieutenant colonel Tytler to his commander in chief. तो यहाँ पे जैसे एक रिपोर्ट में बताया गया था क्या कि टिटलर जो थे, कर्नल टिटलर, तो उन्होंने क्या किया, अपने कमांडर इन चीफ को एक टेलीग्राम पहुंचाया था, उसमें उन्होंने अपना डर जाहिर किया। क्या लिखा देखो उन्होंने, our men are cowed by the numbers opposed to them and they and and they are endless fight and they are endless fighting. Every village is held against us. The zamindars have risen up to oppose us. ठीक है, तो उन्होंने बताया कि क्या है कि सबसे पहले तो हमारे जो सोल्जर्स हैं, ब्रिटिश सोल्जर्स जो हमारे फेवर में लड़ रहे हैं, ब्रिटिशर्स के लिए लड़ रहे हैं, वो बहुत कम है, और रेबल्स जो हैं उनके नंबर बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो हम दस हैं तो ये पचास हैं, तो पिटाई तो होना तय है। उसके बाद में उन्होंने बोला कि उसके पहले तक हमें जमींदार वगैरह का सपोर्ट रहता था, लेकिन अब क्या हो गया, every village is held against us, the zamindars have risen to oppose us. तो अब जमींदार वगैरह ने भी क्या कर दिया, हमें अपोज कर दिया है, वो सब भी हमारे अगेंस्ट में विद्रोह में खड़े हो गए हैं। तो इस तरह से उन्हें दिख रहा है कि अब हमारे हाथ से चीजें निकलते जा रही है, things are getting out of hand, ठीक है। इस चीज को क्या किया उन्होंने, कैलकुलेट कर लिया। और ये डर, ये ये जैसे टेलीग्राम जो बताता है तो ये डर बताता है कि हाँ ब्रिटिश अथॉरिटीज भी डर चुकी थी बहुत बुरी तरह से, जैसे रानी अवंतीबाई फ्रॉम मध्य प्रदेश, ठीक है, सॉरी रानी लक्ष्मीबाई, फिर रानी अवंतीबाई, रानी रानी एक जैसी लगी ना मुझे, फिर तात्या टोपे, तो ये सारे फ्रीडम फाइटर्स हैं, ठीक है, अर्ली फ्रीडम फाइटर्स है। ऐसा नहीं कि 1947 में जिन्होंने आजादी दिलाई तो सिर्फ वही फ्रीडम फाइटर्स हैं। इसे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इसीलिए कहा जाता है क्योंकि आपको पहले एक आइडिया देना पड़ेगा तभी तो लोग आजादी की डिमांड करेंगे। यहां इन्होंने आवाज उठाई, आजादी के लिए डिमांड की, तो एक वो बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, ठीक है। अब उसके बाद में क्या है, many new leaders came up with came up in this whole rebellion. अब ये जो पूरा रेबल आप देख रहे हो, देखो इतने सारे पीजेंट्स थे और हर पीजेंट हर सिपाही का कंट्रीब्यूशन वैल्यूएबल है, लेकिन अब सबके नाम तो हमें हिस्ट्री में पता नहीं है। हिस्ट्री में तो क्या है कि जिनके नाम रह गए हमारे पास में वो है। तो वैसे क्या है, बहुत सारे जैसे अहमदुल्ला शाह, ठीक है, अब ये क्या थे, एक मौलवी थे, तो इनका काम क्या था, लोगों को धर्म के बारे में पढ़ाना सिखाना। तो फैजाबाद से इन्होंने क्या किया, इन्होंने लोगों को ये सिखाया, इन्होंने फोरकास्ट कर दिया कि बोल दिया बस अब ब्रिटिश रूल खत्म होने वाला, एक तरह से भविष्यवाणी कर दी, और ये भी बोला कि तुम्हें पार्टिसिपेट करना होगा। तो ऐसा रहता है ना कि रिलीजियस सेंटिमेंट से जुड़ा हुआ रहता है इंसान, तो इनकी बात सुन के बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। फिर बख्त खान, तो बख्त खान क्या है, बरेली के एक सोल्जर थे। अब सोल्जर ने सोल्जर ने अपनी पोटेंशियल से बाहर जाके लीड किया लोगों को, ठीक है, तो वहां पे इनका भी एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा। तो ऐसे बहुत सारे नाम है, एक नाम नहीं, ठीक। उसके बाद में से कुंवर सिंह, तो अरहा, ये एक जमींदार थे, अरहा बिहार में है, ठीक है, उस जगह के जमींदार थे। अब इन्होंने क्या देखा कि यार मतलब सबने अपना अपना इंटरेस्ट तो देखा ही होगा, उन्होंने देखा कि टैक्स बहुत पे करना पड़ता है, सारी चीजें करना पड़ती है, और ये परेशान हो गए थे किससे, ब्रिटिश रूल से। तो उन्होंने बोला कि मैं भी अपनी टेरिटरी में क्या करता हूं, ब्रिटिश रूल को खत्म करता हूं। फिर उसके बाद में क्या है, दिल्ली के आसपास जैसे देखोगे तो लार्ज नंबर ऑफ गाजी, ठीक है, तो गाजीज कौन होते हैं, रिलीजियस वॉरियर्स, तो जो धर्म के बचाव के लिए खड़े रहते हैं वो लोग क्या है। अब दिखती बात उन्हें दिख रहा था कि यार ये कार्टेजेस जो लाए थे उसमें काउ फैट है, पिग फैट है, तो बहुत सारे गाजीज जो थे इन लोगों ने भी पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर दिया। गाजीज और the religious warriors came out together to wipe out the white people, ठीक है। तो इस तरह से अब ये जो रिबेल बना है ना, तो इस रेबेलियन में, इस रिवॉल्ट में एक इंसान से नहीं हुआ सारी चीजें, एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है अलग अलग सोसाइटी के अलग अलग ग्रुप के रूलर सेक्शन का, उसमें रूलर्स भी हैं, उसमें पीजेंट्स भी हैं, उसमें सिपाहीज भी हैं, सभी लो, लोगों ने क्या किया, बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया, तब जाके कहीं रिवॉल्ट सक्सेसफुल लेवल पे हमें देखने को मिला, ठीक है। लेकिन आप बोलोगे हमें आजादी तो 1947 में मिली है, और अभी तक जिस तरह से मैंने बताया तो आप क्या बोलोगे कि हाँ तो जीत चुके हैं, कौन, इंडियंस जीत चुके हैं। तो जी हाँ, हमने एक तरह से सारी चीजों पर काबू पा लिया था, लेकिन company fights back next topic आपका है, उसमें हम क्या देखेंगे, उसमें हम ये देखने वाले हैं कि अभी तो हमने हमारी तरफ से पूरा प्रयास किया और पीट लिया अच्छे से ब्रिटिश को, दिल खोल के मार लिया लोगों ने कि हाँ बस अब इन्होंने बहुत अत्याचार किए, आज मौका है तो इनकी पिटाई तो कर ही लो। लेकिन फिर क्या होता है, वो भी तो अपना, जैसे पंजाबी अभी पकड़ कमजोर हुई है लेकिन वो फिर से मजबूत करने की कोशिश करेंगे ना, तो कंपनी ने क्या क्या बाद में इनिशिएटिव्स लिए और कंपनी ने किस तरह से सक्सेसफुली जो चीजें खोई थी उन्हें वापस पा ली, तो वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखेंगे कंपनी फाइट्स बैक वाले टॉपिक में। I hope चीजें यहां तक समझ में आई है, क्लियर है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। अगर किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी कंपनी फाइट्स बैक। देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने देखा कि इंडियन एंड पे, ठीक है, हमारे पर्सपेक्टिव से हम धूम मचा रहे हैं रिवॉल्ट में, रिवॉल्ट ऑफ 1857 में। अब क्या होता है, हमने जो करना था वो कर लिया, अब कंपनी क्या करती है, तो जैसे आपको टॉपिक से ही समझ में आ गया होगा, कंपनी फाइट्स बैक, सावधान इंडिया की टैगलाइन टाइप से कुछ मिलता हुआ ये, ठीक है, कि अब कंपनी क्या करने वाली है, जवाब देने वाली है। तो अब हम देखते हैं कि कंपनी ने, आजादी तो हमें मिली नहीं 1857 में, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस तरह से वापस रिकैप्चर किया था, उस चीज को हम इस वीडियो लेक्चर में कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। देखिए तो unnerved by the scale of upheaval, मतलब वो कंपनी किसी भी तरह से नर्वस नहीं होती कि कितना बड़ा अपहीवल हुआ है, ठीक है। तो unnerved by the scale of upheaval, the company decided to repress the revolt with all its might. Company ने डिसाइड किया कि पूरी कोशिश की जाएगी कि ये जो अपहीवल आया है, जो रिवॉल्ट आया है, तो इस रिवॉल्ट को क्या किया जाए, रिप्रेस किया जाए, दबाया जाए, खत्म किया जाए। ठीक है, अपनी पूरी ताकत लगा दी कंपनी ने इस रिवॉल्ट को खत्म करने में। देखो कहीं ना कहीं कंपनी की ताकत भी उस चीज के लिए माना जाएगा कि हाँ कंपनी ने पूरी ताकत से लड़ाई करी, ठीक है, बाउंस बैक किया तब जाके वो रिकैप्चर कर पाई। और दूसरी हमारे भी कुछ ड्रॉबैक्स थे बहुत ज्यादा। क्यों? क्योंकि रिवॉल्ट जो था, तो जैसे मैंने आपको बताया जितने भी सेंटर्स दिखाए थे, तो इधर नीचे तो कहीं रिवॉल्ट ही नहीं हुआ, बस ये ऊपर इतना इतना, तो इंडिया इतना थोड़ी है, इंडिया हमारे नॉर्थ ईस्ट भी है, इंडिया हमारा साउथ इंडिया भी है, तो ये पार्ट क्या है, आ, किसी भी तरह से रिवॉल्ट ऑफ 1857 में इंक्लूड नहीं हो पाए, तो पूरा पुश नहीं लग पाया। ठीक है, और भी बहुत सारे आपस में तालमेल, कम्युनिकेशन उतना बेहतर नहीं बन पाया, तो बहुत सारे कारण रहे, लेकिन कंपनी ने भी कहीं ना कहीं क्या किया, अपने एंड पे बहुत मजबूती से लड़ा। ठीक, देखो क्या है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या रह गई, they brought reinforcement from England. अब उन्होंने बोला कि भैया इंडिया में तो क्या हो रहा है कि ये सिपाही हमारे ही अगेंस्ट में खड़े हो जा रहे हैं, हमें रीइंफोर्समेंट लाना पड़ेगी, फिर से नई फोर्सेस बुलवाना पड़ेगी। और अब जो फोर्सेस लाए उन्होंने तो कहां से लाए, अब उन्होंने बोला अब तो ब्रिटेन से ही लेके आओ, तो ब्रिटेन से कुछ सोल्जर्स लाए, कुछ कमांडर्स लाए, जो अब क्या करने वाले हैं यहाँ पे रिकैप्चरिंग में मदद करने वाले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, पहला पॉइंट। ठीक है, उसके बाद में क्या है, pass new law so that the rebels could be convicted with ease. ठीक है, अब उन्होंने बोल दिया कि नए लॉज पास करो और लॉ के हिसाब से फिर फटाफट जो जो रिबेल रहे हैं, मतलब जिन जो जो बागी बने हैं ना, बागी टाइगर श्रॉफ वाले नहीं है, बागी इन द सेंस जो जो हमारे अगेंस्ट में गए उन सबको फटाफट पकड़ के कन्विक्ट किया जाए, फटाफट सजा सुना जाए, ताकि लोगों के अंदर एक डर का माहौल पैदा हो, जो डर गया सो मर गया। ठीक है, तो उस तरह से उन्होंने डराने के लिए क्या किया, बहुत फटाफट फटाफट लॉज के थ्रू एग्जीक्यूट करना, लोगों को कन्विक्ट करना, सजा सुनाना, फांसी पे लटकाना, ये सारे काम चालू कर दिए। फिर क्या होता है, देखो कंपनी भी समझ रही थी और हम भी समझ रहे थे कि अगर जैसे युद्ध होता है ना, तो युद्ध में आप क्या देखते हो, ये सेनापति उनको मारते रहोगे छोटे छोटे, मतलब युद्ध में आप क्या कर रहे हो कि सैनिकों को मार रहे हो, अगर सैनिकों को मार रहे हो तो कोई काम का नहीं है, मतलब सैनिकों तो सैनिक जो लड़ेंगे मरेंगे, वो प्यादे की तरह है, चेस खेलते हो जैसे, लेकिन आपने राजा वजीर उड़ा दिया अगर, तो आधा गेम तो आप ऐसे ही जीत जाते हो। तो कंपनी ने भी उस चीज पे ध्यान दिया कि दिल्ली से इन लोगों के पास पावर आ रही थी, कॉन्फिडेंस क्यों फील हो रहा था कि हाँ दिल्ली में हमारा आदमी बैठा है, तो उन्होंने क्या बोला कि पहले दिल्ली को कैप्चर किया जाए, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा। तो Delhi was recaptured from the rebel forces in September 1857। मई में कब्जा किया था दिल्ली पे, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये तीन चार महीने ही इंजॉय कर पाए दिल्ली की गद्दी को। कौन? बहादुर शाह जफर। उसके बाद में सितंबर आते आते क्या है, to be more precise twelve September, twelve September के दिन क्या होता है, इन्होंने 1857 में रिकैप्चर कर लिया। किस चीज को? दिल्ली को। किसने? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और जब दिल्ली को रिकैप्चर किया तो उससे एक मैसेज क्या गया कि हाँ भैया आपका सेनापति, आपका राजा जो है वो मारा गया। आया समझ में? तो इस तरह से एक मैसेज, बहादुर शाह जफर की डेथ नहीं हुई थी, बाकी मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि दिल्ली पे कब्जा कर लिया तो पूरा गेम चेंज हो गया। अब जिन लोगों को कॉन्फिडेंस मिल रहा था कि दिल्ली हमारी है अभी, ठीक है, जो रिवॉल्ट हो रहे थे अलग अलग छोटे छोटे स्पर्ट्स देखने को मिल रहे थे, तो वो क्या हो गए, अब वो कंट्रोल में हो गए। लोगों को ऐसा लगने लगा कि यार बस खत्म हो गई चीजें यहाँ पे, ठीक है। तो यह हो गया। उसके बाद में क्या है, Bahadur Shah Zafar and his wife Begum Zeenat Mahal were sent to prison in Rangoon. Rangoon कहाँ है? तो रंगून यानी, अ, रंगून म्यांमार में, ठीक है। तो म्यांमार में क्या किया गया, उन्हें जेल में पहुंचाया गया। He was exiled, देश निकाला दे दिया, बोल दिया कि राजा अब तुम राजा नहीं रहे हो, ठीक है। तो बहादुर शाह जफर और उनकी वाइफ, अ, बेगम जीनत महल, इन दोनों को कहां पहुंचा दिया, रंगून जेल में पहुंचा दिया, ठीक है। बहुत दूर पहुंचा दिया ताकि वो यहाँ पे रहे ही ना और लोगों को फिर ऐसा कोई राजा वाली फीलिंग ही ना आए। तो इस तरह से उन्हें बहुत दूर पहुंचा दिया गया और फिर उनकी डेथ भी हो जाती है। 58 में, 62 या 63 में इनकी डेथ होती है बहादुर शाह जफर की, वहीं पे जेल में उनकी डेथ हो जाती है। दी, uh, रिकैप्चर ऑफ दिल्ली, ठीक है, what about the, uh, other centres, ठीक है। तो हमने अभी यहाँ पे रिकैप्चरिंग किसकी देखी, दिल्ली की देखी, लेकिन ये भी मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि बहुत सारी अलग-अलग जगह पे अलग-अलग छोटे-छोटे रिवॉल्ट्स हुए, ठीक है। तो आप बोलोगे दूसरे सेंटर्स का क्या हुआ, चलो दिल्ली पे तो रिकैप्चर कर लिया, लेकिन दूसरे सेंटर्स का क्या हुआ, तो दूसरे सेंटर्स का क्या हुआ वो समझते देखिए। तो, uh, did the rebellion died down, सवाल ये आता है कि क्या वहां पे रेबेलियन खत्म हो गया? नहीं, लोग नहीं मान रहे थे, लोग तो अभी भी रिवॉल्ट कर रहे थे, ठीक है। तो 1857 के बाद में 1858 झांसी में वगैरह दूसरी जगह पे लड़ाई चलती रही कंटिन्यूअसली, ठीक है। तो did the rebellion died down, तो यहाँ पे हम बड़ा सा नो लिखेंगे, no rebellion did not died down, ठीक है। लेकिन जो ब्रिटिश पावर थी तो it got strong, ठीक है, ब्रिटिश पावर और स्ट्रांग होती चली गई और उन्होंने फिर धीरे धीरे एक एक करके एक एक करके, देखो ब्रिटिश, अ, जो रीइंफोर्समेंट बुलाई उन्होंने इंग्लैंड से, तो ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा इंग्लैंड उठ के आ गया था यहाँ पे, एक, अ, क्या कह सकते हैं लिमिटेड नंबर में ही सोल्जर्स कमांडर्स आए होंगे। लेकिन हुआ क्या है, हुआ यह है कि, अ, हमारे जो रिबल्स थे उनके बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं बन पा रहा था, तो ब्रिटिश बहुत आसानी से क्या कर पा रहे थे, एक को हराया, जैसे अब दिल्ली कैप्चर कर लिया उन्होंने, दिल्ली के बाद में अब लखनऊ पहुंचेंगे, वो लखनऊ कैप्चर करेंगे, लखनऊ कैप्चर करने के बाद में से एक एक करके एक एक करके जो, अ, अ, बेगम हजरत महल, ठीक है, अ, तो इन सारे लोगों को क्या करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने, एक एक करके हराना चालू किया और एक एक करके जहां जहां सेंटर्स थे रिवॉल्ट के उन्हें रिकैप्चर करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो people continue to resist and battle British, the British had to fight for 2 years, और ये एक एक करके ही कैप्चर करने में उनको 2 साल लग गए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो यहाँ पे वही बताया गया है, the British had to fight for 2 years to suppress the massive forces of popular rebellion. तो ये जो रेबेलियन देखने को मिल रहा था आपको, जो विद्रोह देखने को मिल रहा था, इस पूरे विद्रोह को खत्म करते करते 2 साल लग गए किसे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सारी चीजों को खत्म करते करते 2 साल लग गए, ठीक है। आगे देखो क्या है, तो ये जो फोटोग्राफ आपने स्टार्टिंग में भी देखा होगा, तो ये वही सीन दर्शाता है कि हाँ बस अब इन्हें कहाँ ले जाया जा रहा है, अब इन्हें रंगून जेल के लिए ले जाया जा रहा है। रिवॉल्ट को जो था उसे सप्रेस कर दिया गया, तो बहादुर शाह जफर, ठीक है, उनके बेटे और जो पोते थे उन्हें तो वहीं पे गोली मार दी गई थी, ये सारी चीजें हुई थी। अ, आगे देखें अगर, तो अब देखो लखनऊ, लखनऊ को रिकैप्चर कब कर लिया, तो Lucknow was taken over in March, अ, 1858। तो 1858 मार्च में लखनऊ को रिकैप्चर कर लिया। फिर उसके बाद में रानी लक्ष्मीबाई की अगर बात करें तो defeated and killed in June 1858। 1858 में रानी लक्ष्मीबाई के साथ में ऐसा रहा कि झांसी री-, रिकैप्चर कर लिया, वो भाग के चले गई तात्या टोपे, के सपोर्ट लेके उन्होंने लड़ाई लड़ती रही है वो, ठीक है, आखिरी दम तक लड़ती रही। ठीक वैसे ही केस रानी अवंतीबाई के साथ भी रहा, ठीक है, उन्होंने लड़के शहीद होना पसंद किया, तो कंटिन्यूसली वो लड़ते रहे और ब्रिटिश फोर्सेस जैसे जैसे स्ट्रांग होते चले गई तो हमारे बहुत सारे जो उस समय पे रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करने वाले लीडर्स थे उनकी वो शहीद होते चले गए, ठीक है। अब क्या होता है कि तात्या टोपे, तो तात्या टोपे भी हार तो गए थे, ठीक है, झांसी भी चले गई, कानपुर भी चले गया, तो वो जंगलों में चले गए, गोरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रेटेजी के साथ में लड़ते थे, छुप छुप के मारते थे, ठीक, छुप छुप के मारते थे, तो अब आखिरकार लेकिन 59 में पकड़े जाते हैं, तो tried and killed in April 15 1859। तो इस तरह से जितने भी मेजर सेंटर्स थे, जो मेजर लीडर्स थे, मेजर फेस थे, ठीक, वो सारे लोग क्या हो गए, वो सारे लोग पकड़े गए, हार गए या फिर शहीद हो गए, ठीक है, ये सब कुछ हुआ। उसके बाद में अब क्या, जैसे जो दूसरे और लीडर थे बख्त खान वगैरह जो मैंने आपको बताया, तो उन सबको क्या कर दिया गया, उन सब उन सबकी डेथ हो जाती है लड़ते लड़ते, ठीक है। Just as just as victories against the British had earlier encouraged rebellion, the defeat of rebel forces encouraged desertion. ये चीज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से क्या हुआ कि जब हम जीत रहे थे तो हमारी जीत को देखते हुए, दिल्ली जीता हमने, मेरठ जीता, तो हमारी जीत को देखते हुए लोगों के अंदर जो एक कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो रहा था ना कि नहीं नहीं बस अब तो क्या करना है, और जहां जहां ब्रिटिश दिख रहे हैं वहां वहां उन्हें हराओ और आजादी पालो। तो जैसे हमें देखो क्या होता है कि जिस तरफ हवाएं चलती उस तरफ इंसान बहता है ना, जिस तरफ पानी का बहाव होता है उस तरफ नाव बहती है आपकी, उस तरह से कुछ। तो ठीक वही चीज, जब हम जीत रहे थे तो लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस था जीत वाला कि हम लड़ेंगे, ठीक है। लेकिन जब देखा कि British East India Company recapture करने लगी, वो जीत रहे हैं, तो यहां पे जैसे दी डिफीट, जब अपने जब हमने हमारी हार देखी तो the defeat of rebel forces encourage desertion. Desertion मतलब लोग अब भागने लगे, छोड़ छोड़ के जगह जाने लगे, ठीक है, लोगों को डर लगने लगा कि यार अब हार गए, अब अगर हम पकड़ में आ गए तो अब ब्रिटिश उतना ही मारेंगे जितना हमने मारा था, ज्यादा मारेंगे, ठीक है। तो इस कारण से क्या होने लगा कि अब लोगों के अंदर भी जो कॉन्फिडेंस था कि नहीं नहीं हम प्रोटेस्ट करेंगे, हम लड़ेंगे, हम ठीक है रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करेंगे, वो कम होता चले गया। अब देखो क्या है, अब जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे, उन्हें भी समझ में आ गया कि आ, कह सकते हैं एडी चोटी का जोर लगाया पूरा, ठीक है, पूरी ताकत लगा दी उन्होंने, पूरी आ, पूरी ताकत लगाने के बाद में कहीं वो रिकैप्चर कर पाए किस चीज को, जो अलग अलग सेंटर्स उनके हाथों से निकल गए थे उन्हें रिकैप्चर कर पाए वो। तो अब रिकैप्चर करने के बाद में उन्होंने अपनी जो स्ट्रेटेजी रखी तो बहुत सिंपल स्ट्रेटिफाइड स्ट्रेटेजी रखी कि किस तरह से आप चीजों को काबू में रखना है अपने, ठीक है। तो the British also tried their best to win back the loyalty of the people, ठीक है। तो उन्होंने भी क्या किया कि आ, लोगों को जो लॉयल थे पहले हमारे टुवर्ड्स, उन्हें लॉयल ही रखा जाए। तो जो लैंडलॉर्ड्स, जिन लैंडलॉर्ड्स ने प्रोटेस्ट नहीं किया था ना, उन लैंडलॉर्ड्स को क्या कर दिया, उन उन लैंडलॉर्ड्स को उन्होंने बहुत सारे बेनिफिट्स दे दिए, बहुत सारे क्या किया उन्हें एक तरह से देखा जाए तो रिवॉर्ड्स दिए, बोल दिया कि तुम टैक्स कम देना, ये सारी चीजें। तो जो जो लॉयल थे, ठीक है, तो British also tried their best to win back the loyalty, ठीक है, loyalty of the people. तो टैक्स बेनिफिट्स दे दिए उन्हें। उसके बाद में जो सिपाही जिन्होंने आ, क्या कर सकते हैं कि जिन्होंने रिबेल नहीं किया तो उनका प्रमोशन दे दिया, सैलरी हाइक दे दी। तो इस तरह से उन्होंने आ, लोगों को अपीस करने की कोशिश करी। Liberal policies towards the trial of landlords and rebels, ठीक है। तो जो रिबल्स थे, मतलब पहले इन्होंने क्या प्रॉमिस कर दिया कि जिन जिन लोगों ने, चलो मान लिया कि दो मिनट के लिए कॉन्फिडेंस में या फिर कह सकते हैं कि नेशनलिस्ट फीलिंग की बहाव में आके रिबेल कर दिया था, तो वो हमारे सामने आके क्विट कर दे अगर उन्होंने किसी आ, कोई मतलब मेजर ऐसा एक तरह से क्या आ, हत्या नहीं करी है किसी को, अगर मेजर ब्रिटिश ऑफिशियल को मारा नहीं है या फिर किसी की जान नहीं ली है तो उन्हें हम कुछ नहीं करेंगे। इस तरह से प्रॉमिस करके उन्होंने धीरे धीरे रिवॉल्ट को क्या कर दिया, सप्रेस करवा दिया। नेवरदिलेस ठीक है, लेकिन क्या हुआ कि जब सामने आए लोग तो उन्हें भी बहुत सारे हमारे इंडियन जो लीडर्स थे, इंडियन सिपाहीज थे, इंडियन सोल्जर्स थे, पीजेंट थे, they were persecuted and hang. तो बहुत सारे लोगों को फांसी दी गई, बहुत सारे लोगों के ऊपर क्या चला, मुकदमा चला और उन्हें सजा सुनाई गई। तो यहाँ पे दोनों तरह से रिवॉर्ड्स भी दिए। मैंने जैसे आपको बताया कि जो लोग आ, क्या हो रहे थे, जो लोग लॉयल थे उन्हें रिवॉर्ड्स मिले और जो रिबेल कर गए थे उन्हें पनिशमेंट मिली। तो इस तरह से कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने वापस से रिकैप्चर कर ली अपनी ओल्ड पोजीशन। तो कंपनी फाइट्स बैक। समय लगा दो साल, लेकिन उसने स्ट्रेटेजी के साथ में, हम स्ट्रेटेजी नहीं बना पाए, इसी कारण से हम क्या कर गए, जीत के भी हार गए, और वो स्ट्रेटेजी के साथ आ गए, इस कारण से वो हार के भी जीत गए। सिंपल सी चीज, बस इस लाइन के साथ में समअप करेंगे। तो I hope आपको समझ में आया द कंपनी फाइट्स बैक, कंपनी ने किस तरह से रिकैप्चर किया। फाइन, ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने इस वीडियो लेक्चर में। I hope यहां तक चीजें क्लियर है। नेक्स्ट वीडियो में हम लिखेंगे कि देखो कंपनी जीत गई है, लेकिन अब क्या मतलब इस चीज की क्या गारंटी कि आगे रिवॉल्ट ना हो। आज आपने कब्जा कर लिया, दस साल बाद फिर फोर्सेस खड़ी हो जाएगी। तो कंपनी ने भी सोचा थोड़ा सा कि हमें we are required to reorient our policies, हम जिस तरह से अभी तक चलते आ रहे हैं हमारे ही कारणों से रिवॉल्ट हुआ है, तो हमें चीजें सुधारनी होगी। तो वो सारा सब कुछ जो आफ्टरमाथ जिस तरह से देखा देखेंगे हम अगर कि बाद में क्या हुआ रिवॉल्ट के, तो वो सारा सब कुछ आप नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। यहां तक किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आफ्टरमाथ। आफ्टरमाथ क्या है ये देखिए, अभी तक हमने क्या पढ़ा चैप्टर में, तो हमारा जो चैप्टर है when people rebel 1857 and after, ठीक है, तो ये वाला पार्ट अभी तक हम पढ़ चुके हैं, बस इतना पार्ट, इतना पार्ट मतलब पूरा पार्ट ही पढ़ लिया देखा जाए तो ये लास्ट टॉपिक है आपका। तो हमने इसमें देखा कि क्या कारण रहे हैं, लोगों ने कैसे पार्टिसिपेट करा, क्या क्या हुआ, रेबेलियन किस तरह से स्प्रेड हुआ, ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है। अब सवाल ये आता है कि जो चैप्टर का अगला पार्ट है एंड आफ्टर, तो ये एंड आफ्टर क्या है? तो देखो ये क्या हुआ कि आपने क्रिकेट मैच खेला, क्रिकेट मैच खेलने के बाद में आप हारे जीते वो सब अलग अपनी जगह है। फिर आप क्या करेंगे, उस मैच के बाद में आगे की स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि आगे कैसे चीजें चलना है। हार गए तो भी ठीक है, जीत गए तो भी ठीक है, आगे का सोचेंगे ना आप। तो वही चीज यहां पे की गई है, क्या कि रिवॉल्ट हुआ 1857 का, ठीक है, हमने ब्रिटिशर्स को मारा, ब्रिटिशर्स ने हमारे को मारा, ठीक है, वो सारी चीजें चलो चलती है। अब लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने एक सवाल यह था कि ये उन्हें इंश्योर करना होगा कि आगे भविष्य में इस तरह से वापस रेबेलियन ना हो, ठीक है। जैसा रिवॉल्ट आज खड़ा हुआ 1857 में जिस तरह का रिवॉल्ट हुआ, ऐसा रिवॉल्ट फिर से ना हो, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं सोच तो रही होगी कि यार कुछ ऐसी स्ट्रेटेजी बनाई जाए कि फिर से चीजें ना हो, ठीक है। तो वही सारा सब कुछ हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं कि जो आफ्टरमाथ रहा 1857 के बाद में क्या हुआ, वो सारा सब कुछ इस पूरे टॉपिक का क्या है, क्रक्स है, और उसी चीज को हम कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करेंगे। I hope आपको यहां तक एक आउटलाइन समझ में आए कि मैं क्या बताने वाला हूं। अब देखो, ये चीज भी मैंने आपको बताई थी कि रिवॉल्ट 1857 में चालू हुआ और ब्रिटिशर्स ने रिकैप्चरिंग का काम भी 1857 से चालू कर दिया, ठीक है। But they regained the control by the end of 1859। दो साल लग गए उन्हें वापस से कंट्रोल को रीगेन करने में, सारी चीजों को, सारे रिबेल को, सारे जितने भी कह सकते हैं कि अलग अलग जगह पे जो प्रोटेस्ट हुए थे उन सभी चीजों को खत्म करने में उन्हें एक, दो साल लग गए, लगभग लगभग सारी चीजों को खत्म करते करते दो साल लग गए। अब दो साल में जब उन्होंने फिर से अपनी पूरी टेरिटरीज पे अपना कब्जा पा लिया, ठीक है, सारे रेबल्स को खत्म कर दिया, हरा दिया, मार दिया, तो उसके बाद में उन्होंने फिर सोचा कि अब आगे अगर सही तरह से बिना किसी रिवॉल्ट के हमें एडमिनिस्टर करते रहना है, ऐसा नहीं है कि रिवॉल्ट नहीं हुए, ठीक, रिवॉल्ट होते रहे कंटिन्यूअसली। आप दो साल बाद में देखोगे, अभी आपने पिछले चैप्टर में पढ़ के आया कि ब्लू रेबेलियन हो गया बंगाल में, तो रिवॉल्ट तो हुए, लेकिन उन्होंने ये पूरा प्रयास किया कि आगे जाके कोई ऐसा बड़ा रिवॉल्ट ना बने कि जिसमें हमें मुंह की खानी पड़े या फिर चीजें हाथ से निकल ही गई थी, बस वो तो वो जाते जाते बची एक तरह से। तो इसके लिए उन्होंने खुद सेल्फ एनालाइज किया होगा, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सेल्फ एनालाइज किया होगा। तो फिर उन्हें क्या समझ में आया कि they were required to change their policies. जो अप्रोच अभी तक वो इंडिया के लिए, इंडियंस के लिए लेके चल रहे थे, उस अप्रोच को बदलना होगा। They are required to reorient their policies, ठीक है, उन्होंने बहुत एक मेजर चेंज लाना होगा। तो सोचा तो सही कम से कम उन्होंने, ठीक है। तो अब जब उन्होंने सोचा तो क्या किया होगा, तो यहां पे वही चीज दिया है, ठीक है। Here is the list of the important changes that were introduced by the British, ठीक है। ब्रिटिश के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट जो चेंजेस लाए गए उसकी लिस्ट यहां पे दी गई है, ठीक है। क्या क्या है लिस्ट में देखो, पहला point, the power of East India Company was transfer to the British crown. British crown, ये समझना, अभी तक क्या था, अभी तक इंडिया में कौन रूल कर रहा था, एक कंपनी रूल कर रही थी। जैसे हमारे यहां से मान लो जैसे रिलायंस जियो है, रिलायंस जियो जाके ब्रिटेन में रूल करने लगे, तो वो एक कंपनी रूल कर रही थी। आया समझ में? इस चीज की क्लैरिटी रखना है। सबसे बड़ा, सबसे मेजर चेंज जो 1857 के रिवॉल्ट के बाद में आया वो यही है कि the power of East India Company was transfer to the British crown. तो अब पावर एक कंपनी की जगह अब किसके पास आ गई, ब्रिटिश क्राउन। अब गवर्नमेंट रूल करेगी, जैसे रिलायंस रूल कर रही है ब्रिटेन पे, मान लो एक एग्जांपल, तो वो रिलायंस को हटा के बोल देंगे अंबानी जी आ जाओ वापस, अब कौन, अब हमारी गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट रूल करेगी। तो वैसी चीज हुई क्या कि पहले एक कंपनी जो वहां से आई थी ब्रिटेन से, वो कंपनी हमें डरा रही थी, हमारे ऊपर कंट्रोल कर रही थी, हमारे राजाओं को हरा रही थी, एक कंपनी, ठीक है। अब उस कंपनी से क्या बोल दिया गया, वहां की गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश क्राउन ने बोल दिया गया। ये ब्रिटिश क्राउन ने, देखो ब्रिटिश क्राउन ने भी मौके पे चौका मारा। जब री और रीइंफोर्समेंट बुलाने की बात हुई थी ना कि सोल्जर्स दे दो नहीं तो हम इंडिया अपने हाथ से खो देंगे। तो तब वहां की गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश क्राउन ने बोल दिया था हम सोल्जर्स तो दे रहे हैं, लेकिन एक बार कंट्रोल में आने के बाद में चीजें फिर अब हमारे हिसाब से चलेगी। तो ब्रिटिश क्राउन ने क्या बोल दिया, बस अब कंपनी के हाथ से कंट्रोल ले लो, और क्राउन के पास कंट्रोल आ गया सीधा, ठीक है। British parliament passed a new act in 1858, एक नया एक्ट पास किया ब्रिटिश पार्लियामेंट ने। ये नए एक्ट में क्या था देखो, तो नए एक्ट में एक डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी अब कंपनी की जगह किसके पास होगी, ब्रिटिश क्राउन के पास में, ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास होगी। उसमें उन्होंने क्या किया कि member of British cabinet was appointed as secretary of state. Secretary of state ध्यान रखना, तो एक इंसान जो है वो कहां का है, ब्रिटिश कैबिनेट, ठीक है, ब्रिटेन में जो उनका कैबिनेट है, तो उन, उन उनके एक कैबिनेट के इंसान को क्या बनाया जाएगा, secretary of state of India बनाया जाएगा, ठीक है। उसे एक इंडियन काउंसिल दिया जाएगा, इंडियन काउंसिल दिया जाएगा मतलब कुछ लोगों की एक टीम दी जाएगी, and this Indian council would be responsible for the administration in India. अब पूरी जिम्मेदारी किसके ऊपर चली जाएगी, इंडियन काउंसिल के ऊपर, which would be headed by the secretary of state of India who will be a member of British cabinet. आया ना समझ में? तो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हो गया एक, ठीक। अब फिर क्या है कि अभी तक जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बोलते थे, गवर्नर जनरल बोलते थे ना, तो गवर्नर जनरल अलग अलग बहुत सारे हुए, जैसे हम पूरे चैप्टर्स में पढ़ते आए। लास्ट टाइम पे जब रिवॉल्ट हुआ था 1857 में, तो उस समय पे ये गवर्नर जनरल थे। मैंने आपको फोटो दिए, अब आपको नाम बताना है, ठीक है। सेम गवर्नर जनरल जो 1857 के रिवॉल्ट के टाइम पे थे, वो बाद में क्या होते हैं कि उन्हें बोल दिया गया है कि आज से तुम गवर्नर जनरल नहीं हो, आज से तुम्हारा नाम क्या होगा, वायसरॉय होगा। वायसरॉय क्यों? वायसरॉय का मतलब होता है personal representative of the crown, ठीक है। तो अब देखो, जब ईस्ट इंडिया कंपनी से एक डायरेक्ट आप क्राउन के पास में कंट्रोल ला रहे हैं, तो ये governor general East India company के द्वारा दी गई एक पोजीशन थी। तो अब क्या होगा, अब से जो भी हेड होगा तो गवर्नर जनरल नहीं कहलाएगा, वो वायसरॉय कहलाएगा, ठीक है। तो लॉर्ड नहीं, मैं क्यों बताऊं आपको, होमवर्क दिया मैंने, कमेंट सेक्शन में बताना है। तो जो गवर्नर जनरल 1857 के टाइम पे थे, वो फिर प्रमोट होकर क्या बन गए, एक तरह से वायसरॉय बना दिया गया उन्हें, ठीक है। और ये चेंज जो था, तो ये पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ क्राउन जो बता रहा है, तो अब जो रिलेशन होंगे इंडिया के और ब्रिटेन के, तो वो एकदम डायरेक्ट हो गए, एक डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी यहां पे देखने को मिलेगी, ठीक। आगे देखो क्या है, आगे अगली चीज ये है, तो all ruling chiefs of the country were assured. तो जितने भी रूलिंग चीफ्स थे, देखो रिबेल में, ये रिवॉल्ट में जितने भी लोग बागी हुए, ठीक है, पार्टिसिपेट किया रिवॉल्ट में, उन सारे लोगों ने अपनी चिंता के कारण ही सबने अपने अपने बारे में सोचा कि आज हम अगर आवाज नहीं उठाएंगे तो कल को तो ब्रिटिश हमें कुचल देंगे, हमारी टेरिटरी छुड़ा लेंगे। तो जितने भी रूलिंग चीफ्स थे, ठीक है, जो बच गए थे या फिर जिन्होंने क्या किया, न्यूट्रल स्टैंड रखा, या फिर कह सकते हैं जो रिबेल में पार्टिसिपेट नहीं करे, तो उन लोगों को एक चीज अश्योर कर दी क्या कि their territories would never be annexed in future. उनसे बोल दिया कि बिल्कुल निश्चिंत रहो, ब्रिटिश, अब ब्रिटिश क्राउन जो है तो ईस्ट इंडिया कंपनी से ज्यादा अच्छी है, तो वो आपकी टेरिटरीज नहीं छुड़ाएगी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि उन्हें इस चीज का अश्योरेंस दे दिया कि Your territories would not be annexed in near future. अब आगे भविष्य में हम कभी भी आपकी टेरिटरीज, आपकी किंगडम को अनेक्स नहीं करेंगे, क्योंकि जैसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो गया, सब्सिडरी अलायंस हो गया, तो अलग-अलग पॉलिसी बना दी और ऐसे या फिर ऐसे किसी भी तरह से बस टेरिटरी हड़प ली जाती थी। तो उसके चलते जो लोकल चीफ्स थे, लोकल रूलर्स, उन्हें बड़ी चिंता होती थी। तो इस चीज की एश्योरेंस दे दी एक तो, ठीक है। आगे क्या किया, they are allowed to pass on their kingdom to their heir, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या, हायर्स मतलब वंशज। अब पहले क्या था, मैंने आपको बताया था सब, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के चलते झांसी की रानी के साथ में क्या हुआ, रानी लक्ष्मीबाई के साथ यही हुआ कि वो अपने अडॉप्टेड सन को अपने किंगडम नहीं दे पा रही थी। ब्रिटिश रूल जो था उन्हें इस चीज से रिस्ट्रिक्ट कर रहा था, रोक रहा था, और इसी कारण पूरी लड़ाई थी। तो बाद में उन्हें समझ आया तो उन्होंने जो लॉ बनाया था, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, अ, 1858, तो उस लॉ में एक चेंज ये भी लाया उन्होंने, मतलब उस एक्ट में एक चीज ये भी, एक लॉ ये भी डाला उन्होंने कि अब जो राजा होंगे वो अपने किंगडम क्या कर पाएंगे, अपने हायर्स को, अपने आने वाले वंशजों को पास ऑन कर पाएंगे, पास ऑन कर पाएंगे, और पास ऑन करते समय वो चाहे तो अडॉप्टेड सन को भी दे सकते हैं। तो ये एक बड़ा रिलीफ मिला हमारे जो रूलिंग चीफ थे, उन्होंने बोला कि चलो लाइन पे आ रहे हैं ब्रिटिशर्स थोड़ा थोड़ा, ठीक है। आगे क्या है, however they have to acknowledge the British queen as their sovereign paramount, British queen as their sovereign paramount. ये क्या चीज है, अब उन्होंने बोल दिया कि चलो हम आपके लिए इतना करते रहे कि आपकी टेरिटरीज नहीं छुड़ाएंगे कभी, ठीक है, और आपको जिसको राजा बनाना उसको राजा बनाओ, ठीक है, लेकिन आपको एक चीज हमारी मानना होगी, क्या, कि आज से आप इंडिपेंडेंट नहीं हो। जैसे लोग, अ, रिवॉल्ट के टाइम पे बहादुर शाह ज-, अ, जफर को क्या अपना हेड मानने लगे थे ना, तो, अ, ये जो लॉ आया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, अ, 1858, तो उस हिसाब से क्या बोल दिया गया कि आज से आप अपना सुपीरियर, अपना, अ, सब कुछ किसको मानोगे, क्वीन को मानोगे, ब्रिटिश क्वीन को। आप ब्रिटिश क्वीन को अपना हेड मानोगे, ठीक है। You would accept their sovereign paramount, मतलब आप अपने ऊपर उनका अधिकार स-, मान लोगे, एक्सेप्ट कर लोगे कि हाँ वो आपके क्या है, वो आपके माई बाप है एक तरह से, ठीक है। तो ये प्रोविजंस लाए गए थे। अ, दो चीजें बता दी मैंने आपको कि एक तो डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई, दूसरा ये यहाँ पे रूलिंग चीफ्स को अश्योरेंस मिल गई। तीसरी चीज समझो क्या है कि इंडियन सोल्जर्स का जो प्रपोर्शन था काई में, आर्मी में, तो इंडियन, अ, इंडियन सोल्जर्स का जो प्रपोर्शन था ना, तो उस प्रपोर्शन को कम कर दिया गया, ठीक है। In-, uh, the proportion of Indian soldiers was reduced and the proportion of European soldiers was increased. European soldiers के प्रपोर्शन को इंक्रीज कर दिया गया। इसके पीछे की कहानी समझो, उन्हें देखा, उन्होंने देखा, ठीक है, ब्रिटिश क्राउन ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, सभी लोगों ने देखा होगा, ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने, कि इंडियन सोल्जर्स की संख्या बढ़ी और उन इंडियन सोल्जर्स ने अगर रिवॉल्ट कर दिया तो उन, उस रिवॉल्ट को कंट्रोल करने में क्या मतलब पूरा एक तरह से खून पसीना निकल गया था ब्रिटिश ऑफिशियल्स का। तो उन्होंने सोच लिया कि भैया अब क्या इंडियन सोल्जर्स के नंबर को कम ही रखो, ब्रिटेन से ले आओ, दो पैसे ज्यादा देंगे उनको, लेकिन अपने लोग रहेंगे तो रिवॉल्ट तो नहीं करेंगे, ठीक है। तो यूरोपियन सोल्जर्स के जो प्रपोर्शन थे उसे बढ़ाया गया। अब उसमें भी क्या किया गया देखो, instead of recruiting soldiers from Awadh, अब ये प्रपोर्शन कम किया गया, खत्म तो किया नहीं, तो जो अब सोल्जर्स थे तो वो Awadh, Bihar, central India, south India, यहां से तो रिक्रूट कर ही नहीं रहे थे। तो instead of recruiting soldiers from these areas, ठीक है, मोर Soldiers would be recruited from among Gorkha, Sikh and Pathans, ठीक है। तो अब, अब सोल्जर्स कहां से, अ, रिक्रूट करेंगे? वो ज्यादा गोरखा रेजिमेंट से, सिख रेजिमेंट से और पठान्स, पठान रेजिमेंट से, ठीक है। अब आप बोलोगे कि ये क्या रिश्तेदार लगते थे क्या उनके? तो रिश्तेदार नहीं लगते थे। क्या होता है कि जब 1857 में रिवॉल्ट हुआ था ना, तो सेंट्रल इंडिया, जैसे यहाँ पे बिहार, सेंट्रल इंडिया, मेरठ वगैरह, यहाँ के तो सिपाही ने रिवॉल्ट कर दिया, बोल दिया कि नहीं हम तो अगेंस्ट में जा रहे हैं आपके, आपसे जो करते बने कर लो, हम तो हराएंगे। लेकिन ये कुछ लॉयल सोल्जर्स थे, ठीक है। ये रेजिमेंट जैसे गोरखा जो थे, तो गोरखा रेजिमेंट बहुत लॉयल थे, सिख जो थे वो, अ, लॉयल रहे ब्रिटिशर्स के, ठीक है। पठान जो थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लॉयल रहे। तो उन्होंने लगा कि यार ये रेजिमेंट के सोल्जर्स अच्छे हैं, ये रिवॉल्ट नहीं करेंगे, तो इन्हें ज्यादा रिक्रूट किया जाए। आया ना समझ में वाई क्यों लिखा है मैंने यहाँ पे? क्योंकि इन्होंने रिवॉल्ट नहीं करा था इस कारण से। आगे क्या है, आगे देखो और भी चेंजेस आए हैं। तो और क्या लाए कि मुस्लिम्स जो थे, तो the land and property was confiscated on large scale and they were treated with suspicion and hostility. तो मुस्लिम्स जितने भी थे देश में, 1857 के रिवॉल्ट के बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी, मतलब कंपनी तो चलेगी ना, ब्रिटिश ऑफिशियल जो थे, तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने मुस्लिम्स को बहुत हॉस्टिलिटी के साथ में ट्रीट किया, उनकी जमीन छुड़ा ली, उनकी प्रॉपर्टी छुड़ा ली, ठीक है। आ, तो एक तरह से बोलते हैं ना, जो अनफेयर ट्रीटमेंट चालू कर दिया मुस्लिम्स के साथ में। अब आप बोलोगे क्यों? तो ऐसा परसीव किया गया ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, आ, और ब्रिटिश ऑफिशियल्स के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा परसीव किया गया कि जो रिवॉल्ट हुआ तो उस रिवॉल्ट में एक मतलब काफी हद तक उस रिवॉल्ट का कारण मुस्लिम्स रहे, तो मुस्लिम्स के साथ में अनजस्ट ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया गया था, ठीक है। फिर क्या होता है, the British decided to respect the customary, uh, religious and social practices of the people in India, ठीक है। तो जो यहाँ की जनता थी, कहाँ की, इंडिया की, अब उन्होंने देखा कि जब हमने रिफॉर्म लाने की कोशिश करी, जब हमने विडो रिमैरिज को प्रमोट कर दिया, सती प्रथा को बैन कर दिया, हमने हमारे मिशनरीज को क्या कर दिया, फ्री हैंड दे दिया कि कन्वर्ट करवा लो लोगों को क्रिश्चियनिटी में, तो इसके चलते लोगों की जो वैल्यूज थी वो कहीं ना कहीं हर्ट हुई और वो भी एक रिवॉल्ट का मेजर कारण रहा, ठीक है। तो उन्हें समझ आया जब ब्रिटिश ऑफिशियल्स को, तो the British decided to respect the customary religious and social practices. तो उन्होंने ये तय किया कि हम आपकी जितनी भी प्रैक्टिसेस है, सोशल प्रैक्टिसेस, जितने भी आपके कस्टम्स हैं, जितने भी आपके रिचुअल्स हैं, उनकी रिस्पेक्ट करेंगे, अब रिवॉल्ट में मत आ जाना फिर से एक बार और भैया, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने इस चीज को भी एक्सेप्ट कर लिया, बढ़िया, समझदार हो गए थे वो, ठीक है। अब आगे क्या होता है, policies were made to protect landlords and zamindars and give them security of rights over their lands. जी हाँ, ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। क्या है, पॉलिसीज बनाई गई बहुत सारी कि जमींदार और लैंडलॉर्ड जो वो क्यों प्रोटेस्ट में आए, क्योंकि हमने उनकी जमीन हड़प ली थी। अब हम अगर उनकी जमीन नहीं हड़पेंगे, उन्हें एश्योरेंस दे देंगे कि आज से आपकी जमीन कोई नहीं खड़े, अ, हड़पेगा, जैसे हमने राजाओं को दिए, तो वैसे जमींदार भी क्या हो जाएंगे, जमींदार भी शांत हो जाएंगे। तो पॉलिसीज बनाई गई to protect landlords and zamindars and give them security of rights over their lands, ठीक है। तो उन्हें अपनी जमीनों पे अधिकार रहे, इस चीज का उन्हें, अ, पूरा अधिकार दिया गया, ठीक है। ये सारा सब कुछ हो गया। तो thus a new phase of history began after 1857। Wonderfully written this line, uh, in the last part of the chapter, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि ये जो इतने चेंजेस लाए, तो 1857 के पहले तक कुछ और थी British government, British East India Company जो थी वो किसी और तरह से एकदम खून चूस रही थी हमारे लोगों का। लेकिन जब 1857 का रिवॉल्ट वो देखते हैं तो उस रिवॉल्ट को देखने के बाद में उनकी जो आ, सोच थी वो भी बदली, हरकतें भी बदल गई, थोड़ा क्या हो गया वो भी नरम हो गए हल्का सा, ठीक है। तो वो भी इंडियंस के साथ में कोऑर्डिनेट करके चलने लगे, उन्होंने कुछ अपने एंड पे कॉम्प्रोमाइज किया और इस तरह से फिर क्या होता है कि यहां से जो हिस्ट्री चालू होती है तो there a new phase of history began after 1857 और उसके बाद में फिर हम आगे मजबूती होते चले गए, फिर हम कमजोर नहीं हुए, तो फिर हमने आजादी लेके ही माने हम 1947 में। तो कितना प्यारा चैप्टर था, कितनी सारी नई चीजें जानने को मिली। आई होप आपने इस चैप्टर को अच्छे से समझा है, सारे टॉपिक्स वन बाय वन एक एक करके। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ लास्ट टॉपिक देख लो बोलोगे चैप्टर ही समझ में नहीं आया, तो जो पहले से स्टार्ट किया था वहां से पढ़ना है। सारी चीजें अगर आप देखते हो आपको समझ में आएगा कि हाँ चैप्टर किस बारे में है, चैप्टर में कैसे सारी चीजें चली है। आई होप ये चीजें क्लियर है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट। मुस्कुरा दो एक बार। तो चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब बचा क्या है, तो थ्योरी पार्ट पे चैप्टर कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन आंसर्स बचे हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं उन एनसीईआरटी क्वेश्चंस के आंसर डिस्कस करने वाले हैं, तो जिसके साथ में फिर पूरे एंड पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आई होप चीजें आपको यहां तक समझ में आई है, मजा आया है, आया है तो बताइएगा जरूर। और किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.